जी, तो सुप्रभात आप सभी विद्यार्थियों को उड़ीसा राज्य मुक्त विश्वविद्यालय की ऑनलाइन कक्षा की श्रृंखला में पुनः एक बार आप और हम आमने सामने बैठ चुके हैं इस कक्षा में चर्चा करने के लिए, जिस कक्षा में विषय विशेषज्ञ के तौर पर हमारे और आपके चहेते डॉक्टर राजीव कुमार रावत सर जी विषय विशेषज्ञ के रूप में मौजूद है। तो मैं सर का आप सभी के तरफ से और अपने विश्वविद्यालय परिवार की ओर से सर का हार्दिक स्वागत करता हूँ पुनः एक बार इस ऑनलाइन कक्षा में। और जैसा आप लोगों को ज्ञात है कि आज का जो विषय है वो Hindi Natya Sahitya के ऊपर विषय है और जिस पर चर्चा करेंगे राजीव शाह हम लोग को भी चर्चा करने को मौजूद है। इस विषय के अंतर्गत हम लोग Hindi नाट्य नाट्य के साहित्य की चर्चा करें तो बहुत मतलब बड़ा एक विषय हो जाएगा। इसके अंदर हम लोग एक Hindi Natya Sahitya, जो नाट्य साहित्य की जो विधा है, जो धारा है, उसके अंतर्गत आज हम Hindi Natya Sahitya के बारे में चर्चा करेंगे। आधुनिक नाट्य रचना में संघर्ष, अंतर्द्वंद हो गया या भारतेंदु के नाटक, द्विवेदी प्रसाद युग के नाटकों, उन पर चर्चा करेंगे। तो इस चर्चा में हम सबके साथ अपने विषय पर चर्चा के, करने के लिए डॉक्टर राजीव कुमार रावत सर पुनः एक बार उपस्थित हो। तो मैं सर का स्वागत करता हूँ और एक बार से मैं सर से आग्रह करता हूँ कि बिना समय जाया करे सर हम लोग विषय पे आते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
जी सर, तो स्वागत है सर आपका, धन्यवाद। आप सर अपने चर्चा शुरू कर सकते हैं सर।
हाँ, आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत। रथ यात्रा की बहुत बहुत मंगल कामनाएँ, शुभकामनाएँ। प्रोफेसर अभिषेक जी का और इनकी पूरी टीम का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत आज की कक्षा में। मैं अभी अभिषेक जी से बातचीत हो रही थी तो कह रहे थे कि आज नाट्य साहित्य की कक्षा है, तो मैंने कहा तो ज़िंदगी तो पूरा का पूरा नाटक ही है। और मैं समझता हूँ कि यही एक चीज़ है शैक्षणिक रूप से भी नाटक की प्रस्तावना को समझने की, कि आखिर नाटक <clears throat> आया कहाँ से, है क्या, नाटक के प्रति ये रुचि कहाँ से आई। नाटक भारतीय ही नहीं, वैश्विक वाग्मय में, वैश्विक शैक्षणिक, वैश्विक साहित्य परिवार में नाटक यानी कि प्ले जुड़ा कहाँ से। तो मुझे लगता है कि जैसा कि मैंने अभी कह दिया कि जिंदगी ही एक नाटक है। जिंदगी हर जब एक थोड़ा सा दार्शनिकता में बात <clears throat> होती है तो बड़े लोग कहते हैं, साहित्यकार कहते हैं, बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि भाई ये सारा का सारा संसार एक नाटक और हमें इसमें भगवान ने हमारा एक रोल दिया है, एक भूमिका दी है, इसको निभाना है। क्योंकि सब कुछ अनिश्चित है, हम उस एक नाटक के हिस्से हैं जिसको कि किसी ने लिखा है। हम उस नाटक के पात्र हैं और हमारे आसपास जितने लोग हैं वे सभी इस रंगमंच पर हमारे साथ सहपात्र हैं। तो नाटक हम कब कहते हैं कि कोई नाटक हो रहा है? और मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं जब मैं किसी नुक्कड़ नाटक का या किसी फिल्म का जब न्यायाधीश मंडल का सदस्य होता हूँ, खासतौर से विद्यार्थियों में, तो वो पूछते हैं कि सर अच्छा नुक्कड़ नाटक या मेरी एक्टिंग कैसी थी? ऐसा लोगों में स्वाभाविक प्रश्न होता है। तो मेरा उनको एक ही चीज कहनी होती है कि देखो, सबसे अच्छी जो एक्टिंग है वो वह है जो एक्टिंग जैसी नहीं लगती। सबसे अच्छी एक्टिंग वो है जो एक्टिंग न लगे। यानी कि जब हम नाट्य की बात करते हैं या अभिनय की बात करते हैं, जैसा कि आचार्य विश्वनाथ जी ने कहा था कि नाट्य तत्राभिनेयम, ये साहित्य दर्पण में आचार्य विश्वनाथ ने कहा, यानी कि अभिनय, नाटक या अभिनय, यानी कि जो आप कर रहे हैं, जो आपकी क्रियाएं हैं, वो इतनी सजीव हो जाएं कि वो यह न लगे कि ये आप अप्राकृतिक रूप से वह कर रहे हैं जो कि आप नहीं हैं, तो वह सबसे सफल नाटक होता है।
वह सबसे सफल नाटक होता है और वही सबसे दमदार एक्टिंग होती है जिसमें आपको ऐसा लगता है कि उस एक्टर ने <clears throat> ऐसा रोल प्ले किया, ऐसा अभिनय किया कि वह लगा नहीं कि एक्टिंग है। आपका उस पात्र के साथ जब तादात्म्य स्थापित हो जाए, एकात्म स्थापित हो जाए, वह पात्र उस पात्र को जीने लगे। जैसे कि मान लिया यहाँ पर एक आदमी है सुमित, सुमिता दास या कोई एक नाम लीजिए। सुमिता दास जी, आप अपना प्रेजेंटेशन बंद करिए। एक नाटक कलकत्ता में हो रहा था, रंगमंच, और एक अंग्रेजी जेल का और क्रांतिकारियों का कोई नाटक था। सामने की पंक्ति में ईश्वर चंद्र विद्यासागर भी नाटक देखने वालों में थे। तो उस नाटक में जो जेलर बना था वह भारतीय क्रांतिकारियों के ऊपर जितनी क्रूरता के साथ छड़ी चला रहा था या जितने कटु वचन वो बोल रहा था, वो इतने जीवंत थे, इतने सजीव चित्रण था उसके अभिनय का कि ईश्वरचंद्र विद्यासागर ये भूल गए कि वो नाटक देख रहे हैं और उन्होंने अपनी चप्पल या जूता उठा के उस पात्र के ऊपर स्टेज पर फेंक दिया। और जब उन्होंने वो फेंक दिया, फिर उन्हें अपनी भूल का एहसास हुआ। कार्यक्रम समाप्ति के बाद वो उन पात्रों से मिलने गए और उस पात्र से कहा कि भाई मुझे माफ करना। तो उस पात्र ने, जो बालक उस रोल को कर रहा था, उसने उनके चरण पकड़े और कहा कि सर, ये मुझे मेरे जीवन का सबसे बड़ा पुरस्कार मिला है कि मैं उस पात्र को इतनी जीवंतता के साथ निभा पाया कि आप जैसा विद्वान भी यह नहीं समझ पाया कि ये नाटक हो रहा है। तो हम सब इस संसार में परमपिता के लिखे हुए नाटक के एक पात्र हैं और अपना अपना नाटक, अपना अपना अभिनय, अपनी अपनी भूमिका यहाँ करने आए हैं। अब हम उसको कितनी कलात्मकता के साथ करते हैं, यह हमको दिन प्रतिदिन, पल प्रतिपल सीखना होता है।
पल प्रतिपल। और इसमें हम जितना अपने आप को तराशते चलते हैं, जितना हम अपने आप को मांझते चलते हैं, जितनी हमको ठोकरें लगती हैं, हम उतना ही अपनी भूमिका में निखार ला पाते हैं। इसलिए मेरे विद्यार्थियों, अगर कहीं आपको कोई चोट लगती है, कोई असफलता मिलती है, कोई कष्ट होता है, कोई आपको करारी हार मिलती है, तो उससे आपको घबराना नहीं है, क्योंकि नाटक है। कुंवर बेचैन जी की एक गजल है, उसमें वो कहते हैं कि चोट पर चोट देते जाने का शुक्रिया, एक पत्थर को बुत की शक्ल में लाने का शुक्रिया, और तुम न आई तो मैंने कई जरूरी काम कर लिए, ओ नींद आज की रात ना आने का शुक्रिया। तो साहित्य में जब हम नाट्य साहित्य को पढ़ते हैं और साहित्य की किसी भी विधा को पढ़ते हैं, तो उसका मूल कारण यही है, साहित्य कैरियर दे, आपको आजीविका दे, वो एक अच्छी चीज हो सकती है, मैं उसका विरोधी नहीं हूं, लेकिन मूल चीज ये है कि साहित्य आपको अपनी जीवन यात्रा में आपको अपने अभिनय को सुधारने का बहुत अवसर देता है, मांझने का बहुत अवसर देता है, चमकाने का बहुत अवसर देता है। नाटक में मैं आपको एक तीन स्लाइड का एक छोटा सा दिखाता हूं कि नाटक के साथ हम आज क्या सीखेंगे। तो आप ये एक छोटा सा प्रेजेंटेशन देखिए और ये मेरी प्रेजेंटेशन दिखाई दे रही है अभिषेक जी?
हाँ सर अभी तो नहीं दिख रही, एक सेकंड मैं थोड़ा सा अपना मोड चेंज करता हूँ।
अच्छा, नहीं, मैं मैं एक दूसरे दूसरे तरीके से चला गया था।
जी जी।
अभी दिख रही है?
आ, सर एक सेकंड सर। नहीं सर।
अच्छा चलिए, मैं इसको पहले पुराने वाले तरीके से ही करता हूँ। मैंने आज नया तरीका एक सोचा था।
अच्छा अच्छा।
अभी आ गया?
सर हाँ सर आगे।
<clears throat> तो मैंने सिर्फ आज ज़्यादा बड़ा प्रेजेंटेशन नहीं तैयार किया है, मैंने बहुत मामूली तीन स्लाइड्स बनाई है। तो आपकी एक प्रारंभिक स्लाइड है और ये आपका गद्य साहित्य का एक भाग दूसरा हम आज पढ़ रहे हैं, जिसमें कि नाट्य साहित्य है। पहले भाग में हमने कहानी और उपन्यास यानी कथा साहित्य के ऊपर चर्चा की थी और आज के इसमें हम नाट्य साहित्य में जो हमारा आज की कक्षा का पाठ्यक्रम जो कवरेज है वो इन बिंदुओं में बटा हुआ है। उद्देश्य और प्रस्तावना मैंने लगभग लगभग आपको समझाई। आधुनिक नाटक रचना में संघर्ष एवं अंतर्द्वंद, ये एक बहुत ही शोध का विषय है। इसमें अगर आप लोग चाहेंगे तो आगे फिर और विस्तार से भी चर्चा होगी। हिंदी नाटक के विकास में हम देखेंगे कि कैसे विकास शुरू हुआ, पूर्व पीठिका क्या है, यानी भारतेंदु युग से पहले के नाटक, फिर द्विवेदी युग के नाटक, द्विवेदी युग के नाटक और भारतेंदु युग के नाटकों में जो सृजन है, जो रचनात्मकता की दृष्टि से दोनों में क्या आ, अंतर है, दोनों में कितना समय का, युग का परिवर्तन हुआ है। प्रसाद युग में एक अलग तरह के नाटक की परंपरा चल पड़ी, कैसे एक युग से दूसरे युग में जब कोई साहित्य की विधा प्रवेश करती है तो अपने पिछले युग से कुछ अवशेष लेके आती है, नए युग में एक नए सृजन की नई उमंग के साथ प्रवेश करती है। तो जो दोनों ही विचारधाराओं का संगम होता है उसका एक बहुत ही उत्कृष्ट उदाहरण है प्रसाद युग के लिखे हुए नाटक, जो कि कहीं-कहीं कुछ-कुछ बौद्धिक होने लगे थे। फिर प्रसाद के बाद के युग में जो नाटक लिखे जा रहे हैं और आज एक नए नाटक के रूप में हम उस विधा को देखते हैं, यानी कि आज जब प्रौद्योगिकी का विकास इतने उत्कृष्ट स्तर पर है कि सूचना एक पल झपकते ही हजारों लाखों करोड़ों किलोमीटरों की दूरी को तय कर लेती हैं, उस दौर में नाटक का क्या भविष्य है, किस तरह के नाटक लिखे जा रहे हैं, कैसा परंपराओं का निर्वाह हो रहा है कि नहीं हो पा रहा है, संवेदनाएं अलग हो गई हैं, भाषा शिल्प अलग हो गया है, प्रस्तुति अलग हो गई है, रंगों से रुपहले पर्दे तक हम पहुंचे हैं। हमारे पास बहुत बहुत ज़्यादा संवारने के सामान हो गए हैं। पहले के नाटक में जिसमें कि नाटककार के पास सिर्फ एक कागज होता था नाटक लिखने के लिए और अपनी कल्पनाएं होती थीं, और जो उन नाटकों को रंगमंच पर प्रस्तुत कर रहे होते थे उनके पास सीमित साधन हुआ करते थे, सीमित वाद्य यंत्र होते थे, सीमित उनके पास मेकअप होता था <clears throat> और बहुत सीमित संख्या में उनके पास लोग होते थे जो उस जमीन से, उस आंचलिकता से, उस भावना से और संपूर्ण रूप से अगर मैं कहूं तो उस संवेदना से जुड़े होते थे। उनके दर्शक भी, श्रोता भी, करने वाले भी, देखने वाले भी, यानी कि उनके लिए वो कोई बड़ी चीज नहीं होती थी। लेकिन आज आज नाटक एक विधा से अधिक व्यापार है। बड़ी बड़ी नाटक कंपनियां हैं, बड़ी बड़ी थिएटर कंपनियां हैं, बड़े बड़े लाखों करोड़ों के मंच हैं, रंगमंच हैं, कितने कितने रियलिटी शो चल रहे हैं। तो इस पर भी थोड़ा सा हम चर्चा करेंगे, फिर हम हल्का सा विचार करेंगे जनवादी नाटक के ऊपर। पिछली कक्षा में ही किसी विद्यार्थी का प्रश्न था कि सर नुक्कड़ नाटक क्या है, तो मैंने वो प्रश्न आज के लिए छोड़ दिया था कि जब नाटक की कक्षा आएगी तब हम उसके बारे में बात करेंगे। और फिर हम पाँच मिनट दस मिनट में सारांश रखेंगे और इस तरह से आज की इस क्लास को हम नाटक और नाटक के साथ आप लोगों के साथ एक नाटक करेंगे आप सबके साथ, और आप भी आज हमारे साथ नाटक करेंगे। और इसका परिणाम ये होगा कि हम सब एक अच्छे अच्छे नाटककार बनेंगे। नाटक के विषय में आप लोगों में कोई एक दो लोग मैं देख रहा था कि कई सीनियर विद्यार्थी भी हैं, कुछ शादीशुदा लोग भी हैं, कुछ हैं क्या? जरा चैट बॉक्स में लिखिए दो चार। अभिषेक जी आप शादीशुदा हैं?
नाटक के ऊपर बात याद आई है। असित प्राणगेही जी हैं अच्छा और सरला शर्मा जी हैं, श्वेता पांडे जी हैं। चलिए ठीक है, बस एक मैं हूं ही। तो मुझे हल्का सा बात ध्यान में आ गई कि नाटक के एक परिवार शहर में रहता था और पति पत्नी और दो बच्चे थे। कुछ दिन में एक उनकी जो माँ थी, यानी परिवार का जो मुखिया था, उनकी जो माता जी थी, यानी कि बच्चों की दादी, वे जो है गांव से शहर में उनके घर आई। रात को आई तो बच्चे सो चुके थे। सुबह जगे तो देखा घर में दादी हैं। तो बच्चे बड़े खुश हुए। तो दादी ने पूछा कि बेटा मेरे आने से बहुत खुश हुए हो? तो बोले हाँ दादी बहुत खुश हुए, बहुत अच्छा लगेगा। तो जैसे बड़े बूढ़ों का मन होता है कि क्यों बेटा मेरे आने से बहुत ज़्यादा खुशी है, क्यों हुई है अच्छी, अच्छा इतना खुश हुए क्यों हुए हो आप लोग? तो बच्चा कहने लगा कि दादी दादी हम तो इसलिए खुश हुए हैं कि अब रोज नाटक देखने को मिलेगा। तो दादी ने पूछा कि मेरे आने से रोज नाटक देखने को क्यों मिलेगा? कि वो तो हमको नहीं पता, आपके जब आने की चर्चा होती थी तो मम्मी पापा में आपस में झगड़ा होता था और मेरी मम्मी रोजाना पापा से कहती थी हाँ जैसे ही तुम्हारी माँ आएगी इस घर में रोज नाटक शुरू हो जाएगा। तो एक वो भी नाटक है, जिंदगी का एक बहुत जीवंत नाटक है। तो जो हमारे पारिवारिक जन यहाँ जुड़े होंगे वो इस बात को बड़े आसानी से समझ के सुन के मंद मंद मुस्कुरा रहे होंगे। फोटो तो मैं नहीं देख पा रहा हूँ कि हम लोग उस जीवन के आनंद, नाटक का कैसा आनंद लेते हैं। तो नाटक में जो कथोपकथन होता है उसकी भाषिक संरचना में एक कलात्मकता होती है। कथोपकथन, कथन और उसका उपकथन, इसकी जो प्रस्तुति है, उसकी जो भाषिक संरचना है, उसमें जो कलात्मकता है, उसमें जो अभिव्यक्ति है, उसमें जो सामंजस्य है जीवन का साहित्य की भाषा के साथ, कि किसी व्यक्ति के मुंह से कोई कथाकार, नाटककार क्या कहलवाना चाहता है।
तो जो अभिव्यक्ति में भाषा है और भाषा के साथ साथ उसकी अभिव्यक्ति की क्रिया है, जो शारीरिक क्रिया है, जो भाव है, जो अंग भाव है, जो कलात्मकता है, उस कलात्मकता का वाद्य संगीत से, वाद्य यंत्र से, शिल्प से, उस आंचलिकता से, उस रंगमंच के परिवेश से, सामने बैठे हुए दर्शक और श्रोताओं से, संपूर्ण परिवेश से जो एकात्म भाव है, वह जितना जितना ज़्यादा से ज़्यादा होता है, नाटक उतना ही सफल लिखा हुआ माना जाता है, उतना ही सफल मंचित किया हुआ माना जाता है, उतना ही सफल जिया हुआ माना जाता है, जैसा कि मैंने अभी आपको विद्यासागर जी वाला उदाहरण दिया था। तो आज जितने हमारे पास माध्यम उपलब्ध हैं, उन माध्यमों का प्रयोग करते हुए किसी चीज़ को कितना रोचक, कितना मनमोहक, कितना रंजक, कितना अर्थवान, कितना सकारात्मक, कितना सार्थक बनाया जा सकता है, यह प्रयास इस विधा में, इस विधा से जुड़े हुए सभी कारकों का, जिसको कि हम अंग्रेज़ी में स्टेक होल्डर्स कहते हैं, उनका होता है। लिखने वाला अच्छा नाटक लिखना चाहता है कि जो दर्शकों को मंत्रमुग्ध करे, ऐसी एक्टिंग करना चाहता है, एक्टिंग करने वाला। तो ये बहुत सी जो कलाएँ हैं, इन कलाओं के संयोग से एक ऐसा अभिनय दृश्य प्रस्तुत किया जाए जो कि जिसके लिए प्रस्तुत किया जा रहा है वह अपना सुधबुध खो बैठे और यह न समझ पाए कि यह रंगमंच पर वह कुछ और देख रहा है, वह उसे लगे कि यह इसका एक भाग है। वरना क्या होता है कि जैसे आप कहीं कोई फ़िल्म देखते हैं, कोई नाटक देखते हैं, तो यदि किसी पात्र की कोई एक्टिंग आपको अगर भाती नहीं है, तब फिर आपका मन और हृदय कुछ और सोचने लग जाता है। यानी कि आप फिर उस नाटक में नहीं होते हैं, फिर आप वहाँ बैठे भर होते हैं, आप उसको पढ़ भर रहे होते हैं, आप उसके साथ साथ जी नहीं रहे होते।
कोई भी नाटक तभी सार्थक माना जाता है जब उसमें जो शब्द या वाक्य प्रयोग हुए हैं, उनकी कलात्मकता आपके अपने जीवन से, अपनी काया से, अपनी वाणी से, आपके अपने स्वभाव से, आपके अपने आहार्य से आपको ऐसा लगने लगे कि आप उस पात्र के भाव आपके अंदर आ जाएं। यानी कि अगर सामने वाला कोई उकसाने वाली बात कह रहा है, कोई सामने वाला पात्र दूसरे पात्र को यदि नाटक में पीट रहा है, तो पीटने वाले के प्रति आपके मन में दया भाव और पीटने वाले के प्रति क्रोध भाव अगर पैदा हो जाए, तब वो दोनों पात्रों के अभिनय की सफलता है। इसीलिए कालिदास ने नाटक को चाक्षुष कहा है, चाक्षुष यज्ञ। हमारी साहित्यिक और वैदिक परंपरा के वाग्मय में इस जीवन को भी एक यज्ञ कहा गया है। यह शरीर प्रभु की दी हुई पंचभूतों से निर्मित एक समिधा है, एक हवि है। हवि समझते हैं ना, जो ओम स्वाहा, तो जो हम अर्पित करते हैं वो हवि है, वो समिधा है, वो हवि देवताओं का भोजन है। तो यह मानव शरीर भी एक समिधा के रूप में इस पूरे जीवन को हमारे दार्शनिकों ने जीवन यज्ञ कहा है। और इसीलिए सबसे अंतिम आहुति इस पूरे शरीर की हम अग्नि को अर्पित करते हैं, वो हमारी अंतिम आहुति है। अटल जी की कविता किसी ने पढ़ी हो तो याद करिए, आओ फिर से दिया जलाएं। अगर किसी ने नहीं पढ़ी है तो पढ़िएगा, आज जरूर पढ़िएगा, उसमें यज्ञ का आपको संदर्भ मिल जाएगा। तो यहां पर संदर्भ में ये कहना चाह रहा था कि कालिदास ने इस नाट्य प्रदर्शन को चाक्षुष यज्ञ कहा है, क्योंकि इस नाट्य वस्तु को एक्शन में लाते हुए, रूपांतरण करते हुए नाटककार क्या करता है कि जो अभिनय में गर्भित संवाद है, दृश्य है, दृश्य सज्जा है, प्रकाश व्यवस्था है, ध्वनि प्रभाव है, इन सब का एक समुचित संयोजन करते हुए वो नायक या उस नाटक के जो पात्र हैं, उनकी जो अवस्थाएँ हैं, उनकी जो जीवन दशाएँ हैं, उनको एक एक्शन एंड कंटिन्यूअस एक्शन यानी गतिशीलता या कृत्या क्रियाशीलता में प्रत्यक्षतः दर्शक के सामने रखता है। यह इस नाटक की, इस विधा की एक विशेषता है। और अन्य विधाएँ आप देखिए, अन्य विधाओं में क्या होता है कि आप जो पढ़ रहे होते हैं कि कहानी पढ़ रहे हैं, उपन्यास पढ़ रहे हैं, निबंध पढ़ रहे हैं, कोई रेखा चित्र पढ़ रहे हैं, यात्रा वृत्तांत पढ़ रहे हैं, महाकाव्य पढ़ रहे हैं, खंड काव्य पढ़ रहे हैं, बाकी जो कुछ भी आप पढ़ रहे हैं, बाकी साहित्य की जितनी भी अन्य विधाएँ हैं, उसमें जो कुछ भी आप पढ़ रहे हैं, उस सब में आपको अपना बौद्धिक, आपको अपना विशेष, आपको अपनी बुद्धिमत्ता के साथ उसको समझना होता है। आपको उसकी बुद्ध, अपनी बुद्धिमत्ता के साथ उन वर्णनों को जो लेखक ने दिए हैं या रचनाकार ने दिए हैं या रचनाकार जो चित्र प्रस्तुत करना चाहता है या जो संगीत बज रहा है उसमें लिखा हुआ है, उन सब के साथ साथ आपके पास सिर्फ़ एक विकल्प होता है कि आप भाषा के ज़रिए जो लिखा हुआ है, जैसे ये किताब है मेरे सामने, मैं इस किताब को पढ़ रहा हूँ, अब इस किताब में जो लिखा हुआ है, जैसे कि लिखा हुआ है, उर्मिलेश की एक लाइन है कि वे वजह दिल पे कोई बोझ न भारी रखिए, ज़िंदगी जंग है इस जंग को जारी रखिए, अब कलम से न लिखा जाएगा इस दौर का हाल, अब तो हाथों में कोई तेज कटारी रखिए। अब ये चीज़ मैंने पढ़ी, आपको सुनाई, इस लिखे हुए के साथ आपको सारे दृश्य में खुद घूमना पड़ा। तेज कटारी के समय आपको अपने हाथ में कल्पना करनी पड़ी कि मेरे हाथ में कटारी है। लेकिन नाट्य में, नाटक में, रंगमंच में यह आपके सामने है कि जो नाटक में पात्र के हाथ में स्वयं कटारी होगी। तो अन्य विधाओं में, यानी कि जैसा कथा, उपन्यास, कहानी, मैंने बताया महाकाव्य, खंड काव्य, रेखा चित्र, यात्रा वृतांत, संस्मरण, जो कुछ भी है, डायरी, उन सब में क्या हुआ? उन सब में आपको भाषा को पढ़ते हुए उस संपूर्ण विषय वस्तु को जिसको कि लेखक प्रकट करना चाहता था, आपको महसूस कराना चाहता था, वो आपने भाषा के ज़रिए समझी। लेकिन नाटक में क्या हुआ कि नाटक में जो कुछ लिखा हुआ है, उस विषय वस्तु को जिसको कि हम कथानक कहते हैं, प्रत्यक्ष एक रंगमंच पर घटित होते हुए दिखाया जाता है। यह इन दोनों विधाओं का अंतर। मेरी बात समझ में आ गई? तो इस अर्थ में क्या होता है कि नाटक साहित्य की अन्य विधाओं से थोड़ा अलग है। गत्यात्मकता नाटक का प्रमुख तत्व होता है तत्व होता है। पात्रों के जो संवाद हैं, अभिनय का माध्यम है, नाटक की जो कथा वस्तु है, उसमें एक कौतूहल होता है, बैठा हुआ दर्शक सोचता है अब आगे क्या आएगा, उसमें वो देख के निर्णय लेता है ये कितना अच्छा सजा हुआ है, इसका मेकअप कितना अच्छा है, इसके कपड़े कितने अच्छे हैं, ये प्रकाश व्यवस्था कितनी अच्छी है, संगीत वाद्य कितने अच्छे हैं, ध्वनि का साउंड इफेक्ट कितने अच्छे हैं। ये सब चीजें नाटक के जो दर्शक हैं उसमें संवेदनाओं के स्तर में घटोत्तरी या बढ़ोतरी करते हैं। यदि सब कुछ बहुत अच्छा है तो नाटककार की जो मंशा है वो संदेश व्यक्ति तक ठीक ठीक पहुंचेगा। और अगर ध्वनि ठीक नहीं है, प्रकाश ठीक नहीं है, पात्र जो बोल रहा है वो सामने आपके नहीं पहुंचा, आपके कान में नहीं पहुंचा, बीच में बच्चे शोर कर रहे हैं, बीच में नेटवर्क टूट गया, लाइट चली गई, तो इन सबसे क्या होता है कि नाटक का जो संदेश था वो आपके पास नहीं पहुंचा। तो यह कहा जा सकता है कि नाटक के साथ जो जुड़े हुए घटक हैं, जो कारक हैं, वो नाटक की विषय वस्तु को बहुत अच्छा मनोरंजक बनाते हैं, चुटीला बनाते हैं, प्रभविष्णु बनाते हैं। इसीलिए एक उक्ति प्रसिद्ध है, कहा जाता है कि काव्येषु नाटक रम्यम।
सभी काव्यों में जो नाटक है उसमें मन लगता है, उसमें मन रमता है। ये एक उक्ति प्रसिद्ध है। तो आप लोगों को ये समझ में आया कि नाटक के साथ और साहित्य की अन्य विधाओं के साथ थोड़ा सा क्या अंतर है। अब एक जो हमारा आज का सबसे मुख्य विषय है जिसके बारे में कि हम ये, मैं थोड़ा ज्यादा समय लेना चाहता था लेकिन शॉर्ट में ही लूंगा, कम ही समय लूंगा, कि जो आधुनिक नाटक रचना में जो संघर्ष और अंतर्द्वंद है वो क्या है। वो ये है कि जो नाटक है, मैंने जैसा कि अभी कहा था कि नाटक का मूल स्वभाव है, मूल तत्व है उसकी गत्यात्मकता। तो गत्यात्मकता का जो रहस्य है, जो भाव और विचार से जो प्रेरित है, कहाँ? बाहर। क्या, कौन प्रेरित कर रहा है? नाटककार। क्या प्रेरित कर रहा है? अपना भाव। किसको? जो सामने बैठा है या जो पढ़ रहा है। तो ये अंदर वाले का बाहर वाले के साथ जो संबंध है, इसमें एक संघर्ष है, और ये सारी की सारी गत्यात्मकता जो नाटक की है इस संघर्ष से ही पैदा होती है। इसीलिए देखा कि कुछ जो हमारे पश्चिमी नाटक विचारक विशेषज्ञ हैं, उनके लिए नाटक का अर्थ ही एक तनाव है, एक संघर्ष है, और इन तनाव और संघर्ष की परिस्थितियों को अभिव्यक्त करने का माध्यम ही उन्होंने नाटक को माना है, और वो उसी को, तनाव और संघर्ष को ही नाटक का मुख्य तत्व मानते हैं, मूल तत्व मानते हैं, जबकि भारतीय परंपरा इससे थोड़ा सा अलग है। हमारे यहाँ नाटक का युग हम प्रारंभ मानते हैं, हालांकि भारतेंदु युग से पहले भी नाटकों की चर्चा है, लेकिन हमने उसको दोनों तरह से अलग-अलग रखा है, पूर्व पीठिका और भारतेंदु युगीन नाटक। तो भारतेंदु के बाद के नाटकों में तो संघर्ष और द्वंद्व आया है, निश्चित ही है। भारतेंदु के बाद के लिखे हुए नाटकों में आपको संघर्ष और अंतर्द्वंद मिलेगा, लेकिन <coughs> हमारी जो नाट्य परंपरा है उसका मूल तत्व सिर्फ संघर्ष और अंतर्द्वंद का ही संप्रेषण नहीं है। हमारे यहाँ की नाट्य परंपरा रस निष्पत्ति के आधार पर संपूर्ण रस के संयोजन में विश्वास रखती है। नाट्य परंपरा में समस्त रसों का आनंद आता है, ऐसा विद्वान मानते हैं।
तो यहाँ पर हमारा थोड़ा सा पाश्चात्य विचारकों से थोड़ा सा अंतर है कि वो लोग जहाँ नाटक को तनाव, अंतर्द्वंद, संघर्ष का रूपांतरण मानते हैं, हमारी परंपरा नाटक को पूर्ण रूप से तनाव नहीं मानती, पूर्ण रूप से अंतर्द्वंद नहीं मानती, हमारे यहाँ उसको रस की धार कहा गया है। इसीलिए आप देखिए, आप चाहे जो ग्रामीण अंचलों से हो, गाँव कितना ही पिछड़े से पिछड़ा भी गाँव हो, जहाँ आधुनिक युग की कोई भी प्रौद्योगिकी न पहुँची हो, लेकिन आप उस गाँव के भी किसी बुज़ुर्ग से पूछिए तो वो आपको बताएगा कि हाँ, हमारे गाँव में एक नाटक होता था। हर गाँव में कोई ना कोई एक नाटक करने वाले दस पाँच लोग ज़रूर हुआ करते थे, जो कि शाम को गाँव की चौपाल पर, किसी चबूतरे पर, किसी कुएँ की मुंडेर पर, किसी मैदान में, किसी के दालान में, किसी की हवेली के अहाते में, कहीं भी कुछ ना कुछ नाटक का कुछ ना कुछ अंश ज़रूर होता था। अब हम आएँगे कि हिंदी नाटक का विकास कहाँ से हुआ। हिंदी नाटक, नाट्य लेखन और प्रयोग विज्ञान प्रयोग विज्ञान मतलब अभिनय, जो एक्टिंग है, ये हमारी बहुत पुरानी परंपरा है, जैसा कि मैंने आपसे कहा। संस्कृत साहित्य में नाट्य रचना और रंगमंच प्रदर्शनों का एक बहुत लंबा इतिहास है। लेकिन मध्य युग में आके जब प्रेक्षागृह और नाटकों की जो प्रदर्शनियाँ लगा करती थी, नाटक मंडलियाँ जगह जगह अपना पूरा घोड़ों पर, खच्चरों पर, हाथियों पर इन पर लाद लाद के अपनी पूरी की पूरी साजो सामान के साथ एक शहर, एक गाँव से दूसरे गाँव, दूसरे गाँव से तीसरे गाँव, एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश, नदियों के किनारे कभी कभी मौसम के हिसाब से भी कभी कभी जलवायु के हिसाब से भी वो लोग अपना परिव्राजक बने रहते थे, भ्रमण करते रहते थे। जैसे कि यहाँ बरसात का समय है तो यहाँ इस समय लोग बाहर नहीं निकलेंगे तो वो उस जगह चले जाते थे जहाँ बरसात उन दिनों नहीं है। यहाँ इन दिनों गर्मी ज़्यादा है तो जहाँ गर्मी नहीं है वहाँ चले जाएँगे, यहाँ ठंड ज़्यादा है तो जहाँ ठंड नहीं वहाँ, तो इस तरह से वो उनका एक लंबा यात्राएँ भी होती थी और नाटकों का प्रदर्शन भी होता था। तो हमारे यहाँ का बहुत लंबा इतिहास है, बल्कि प्राचीन शास्त्रों में भी आप जाना जाना चाहें तो मनु और याज्ञवल्क्य की स्मृतियों में भी नटों का उल्लेख मिलता है। नट, नट शब्द ये है, नट से नाटक भी आता है। नट उस परंपरा में थोड़ा सा नट को ज़्यादा सम्माननीय दृष्टि से नहीं देखा गया है इन पूज्य शास्त्रों में। उसका कारण कुछ अलग है कि यहाँ थोड़ी सी हेय भावना, उसका कारण ये हो सकता है कि नारद ने नाट्य शास्त्र के विषय में नारद जी ने ऐसा कहा कहीं पर कि नट को या नाटक में झूठ बोलने को, असत्य वचन को थोड़ी स्वीकृति दी जा सकती है। तो हमारे यहाँ की जो परंपरा सत्यमेव जयते जयते की जो परंपरा थी, शायद हमारे यहाँ के बहुत शुद्धतावादी लोगों को यह बर्दाश्त न हुआ हो, इसलिए उन्होंने उन झूठ बोलने वाले पात्रों को थोड़ा सा हेय दृष्टि से शायद देखा। ये ऐसा मेरा मानना है, मेरे इस पक्ष में कोई विद्वान का मत नहीं है, ऐसा मेरा मानना है। तो दूसरे क्या हुआ कि जब मध्य युग में जब सब हमारी पुरानी चीजों को विध्वंस करते हुए आक्रमणकारी आ रहे थे, तो वो सब विध्वंस करते हुए आ रहे थे। रंगशालाओं का भी विध्वंस किया, कलाओं का भी विध्वंस किया, कलाकारों को भी बंधक बना लिया। तो इस तरह से होता हुआ कि विदेशी प्रमाण, विदेशी आक्रमणों से जो राजप्रसाद थे, हमारी रंगशालाएं जब टूट गईं, तो अब जयशंकर प्रसाद जी ने लिखा है एक जगह पे कि मध्यकालीन भारत में जिस आतंक और अस्थिरता का साम्राज्य था और वहां की रंगशालाओं को तोड़ा मोड़ा तोड़ा फोड़ा गया था, तो बारहवीं और ग्यारहवीं शताब्दी तक आते आते नाटक लेखन रंगभूमि के जीवित संदर्भ से कटने लग गए। क्या अर्थ है इसका? इसका अर्थ ये हुआ कि पहले जो नाटक लिखे जाते थे वो पूरी तरह से ऐसे लिखे जाते थे कि वो किसी को उनके सामने एक्टिंग करनी है, उनके सामने किसी को एक्टिंग करनी है। लेकिन बाद के नाटकों में क्या हुआ कि बाद के नाटक क्योंकि प्रौद्योगिकी से जुड़े हुए होने लगे, इतनी कंप्यूटराइज्ड टेक्नोलॉजी आ गई कि फिर वो नाटक टेक्निकल ज्यादा होने लगे, फिर उनमें उतनी ज्यादा भाषा और साहित्य उतना नहीं रह गया जितनी उनमें टेक्निकलिटी आ गई। तो भारतेंदु युग से पहले के कुछ नाटक हैं जो कि ब्रज भाषा में लिखे गए थे और मध्य युग के और मध्य युग के बाद के युग में अधिकांश नाटक इतिहास मूलक होते थे, उनमें कोई ना कोई इतिहास से संवाद उठा के उन्हें लिखा जाता था और वो इस तरह से लिखे जाते थे कि एक व्यक्ति ये बोलेगा, इसके बाद दूसरा व्यक्ति ये बोलेगा, इस तरह से क्रम वाइज राम ये बोलेगा, लक्ष्मण ये बोलेंगे, सीता ये बोलेंगी, ये इस तरह से उनके संवाद उस रूप में लिखे जाते थे। तो उस समय के दौर के नाटकों में रामायण महानाटक जो कि प्राणचंद चौहान जी ने सन 1610 में लिखा, करुणाभरण लच्छीराम ने सन सोलह सौ सत्तावन में लिखा, शकुंतला नेवाज सन 1680 में लिखा गया, आनंद रघुनंदन, महाराज विश्वनाथ, राम करुणाकर, हनुमान नाटक, ये सब उसी 1840 से पहले के दौर के हैं।
और इन सभी की जो संवाद शैली में ये लिखे गए थे और अधिकांश में पद्यात्मकता भी प्रयोग में आती थी, पद्यात्मकता प्रबंध काव्य के रूप में। और इस तरह से उस दौर में जो हमारे समाज की, हमारे दर्शकों की, हमारे भारतवर्ष की जो दशा थी, उसके नाम से उसके अनुरूप ही उस तरह के नाटक लिखे जाते थे। तो भारतेंदु से पहले के जो नाटक थे वो अधिकांश ब्रजभाषा में थे और ब्रजभाषा में लिखे होने के कारण, क्योंकि उस समय खड़ी बोली का अस्तित्व इतना महत्वपूर्ण नहीं था, खड़ी बोली इतनी प्रभावशाली नहीं थी, ब्रजभाषा ज्यादा बड़े अंचल में, ज्यादा बड़े भूभाग में भारतवर्ष में बोली जाती थी। तो जब वो मझी हुई भाषा परिष्कृत बोली में लिखने जाने लगी, परिष्कृत भाषा होने लगी, ब्रजभाषा से थोड़ा आगे बढ़े, फिर एक खड़ी बोली का स्वरूप विकसित हुआ, तो वही चीज जो ऐसी कि साहित्य की अन्य विधाओं में आई वो नाटकों में भी आने लगी। अंग्रेजी राज्य विस्थापित हुआ तो अंग्रेजी राज्य के साथ भारतवर्ष में तड़क भड़क आई, साज सज्जा आई, सजना संवरना आया, मेकअप का सामान आया। तो फिर क्या हुआ कि थोड़ा सा बौद्धिक नाटक होने लगे, थोड़ा सा तार्किक होने लगे, थोड़ा सा यथार्थवादी होने लगे। तो 20वीं शताब्दी जब शुरू हुई तो इसके पहले दशक में क्या हुआ कि फिर ऐसे नाटक होने लगे कि जिनमें कि फिर भाषा में अन्य देशों की, जो हमारे यहाँ भाषा आक्रमणकारियों की भी थी, अंग्रेजों की भी थी, पुर्तगालियों की भी थी, फारसियों की थी, तो उन भाषाओं के शब्द क्योंकि अब समाज में प्रचलन में आ गए थे, वो समाज में शब्द बोले जाने लगे थे, समाज में यानी आम हिंदुस्तानी भी अब उन शब्दों को समझने लगा था, बोलने लगा था, तो नाटककार के लिए भी फिर ये मजबूरी बन गई कि फिर वो उन शब्दों के साथ फिर वो नाटक लिखने लगे। जैसे नारायण प्रसाद बेताब, मुंशी मोहम्मद शाह आगा, राधेश्याम कथावाचक। राधेश्याम कथावाचक के विषय में अगर आप लोग कोई नहीं जानते हो तो मैं बताऊं कि राधेश्याम कथावाचक एक आ, इतने बड़े, हालांकि अगर साहित्यिक दृष्टियों से आप देखेंगे तो इतना बड़ा उनका नाम नहीं है, लेकिन क्योंकि मैं जिस अंचल का रहने वाला हूं, ब्रज क्षेत्र का, तो राधेश्याम कथावाचक एक इतना महत्वपूर्ण नाम है। उन्हों उनका इतना मोटा ग्रंथ है, उनके ग्रंथ मोटे मोटे हैं, और वो क्या करते हैं, उनका क्या था कि उन्होंने ये रामायण और महाभारत जैसे महाग्रंथों को पद्यात्मकता में लिखा है। यानी कि ब्रज क्षेत्र में, यानी ब्रज क्षेत्र का अर्थ हुआ आगरा, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, बुलंदशहर, उस पूरे क्षेत्र में जो रामलीलाएं होती हैं वो राधेश्याम कथावाचक के ग्रंथ के आधार पर होती हैं।
उसमें पात्र जो बोलता है रामलीला में मंच के ऊपर, वो राधेश्याम कथावाचक का लिखा हुआ संवाद होता है। जैसे मुझे अपने बचपन का ध्यान है कि जब महाराज जनक सीता जी का स्वयंवर रचते हैं और जब कोई धनुष नहीं उठा पाता है तो वो दुखी होते हैं और वो कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि ये सारी धरती वीरों से खाली हो गई है, मेरी पुत्री का विवाह पता नहीं होगा कि नहीं होगा। तो राधेश्याम कथावाचक का संवाद, क्योंकि मैं रामलीलाओं में कुछ पात्र नाटक करता रहा हूं, तो मुझे वो अपना एक संवाद अचानक याद आ गया है कि लक्ष्मण कहते हैं कि आ, यह शब्द तीर सा लगता है, पृथ्वी वीरों से खाली है। तो नाट्य परंपरा में पद्यात्मकता के साथ जो संवाद लिखे जाते थे वे व्यक्ति के लिए, बोलने वाले के लिए, अभिनय करने वाले के लिए तो महत्वपूर्ण होते ही थे। उनका सबसे बड़ा लाभ ये होता था कि जनमानस उन नाटक के पात्रों के साथ बहुत जल्दी जुड़ जाता था और वो संवाद उसको याद रहते थे। तो इसी युग में बहुत से नाटक फिर लिखे लिखे जाने लगे। श्रवण कुमार, गंगावतरण, भीष्म प्रतिज्ञा, दिल की प्यास, विलुमंगल उर्फ सूरदास, रुस्तम सोहराब, महाभारत, रामायण, कृष्ण सुदामा, शकुंतला, सीता वनवास, वीर अभिमन्यु, श्रवण कुमार, परम भक्त प्रहलाद, परिवर्तन, रुक्मिणी मंगल, सती पार्वती, देवर्षि नारद, ये सब जो है थोड़ा थोड़ा पारसी प्रभाव के साथ ये नाटक लिखे जाने लगे। अब आते हैं हम भारतेंदु युग पर। भारतेंदु युग में जैसा कि आप जानते हैं कि भारतेंदु जी भाषा की शुद्धता के पक्षधर थे और उनके युग में जो नाटक थे निश्चित रूप से उनकी भाषा अच्छी थी और वो कुछ ना कुछ कुरीतियों से, कुछ ना कुछ सामाजिक विद्रूपताओं से, कुछ ना कुछ जो अंधविश्वास थे, जो विकृतियां थीं, जो धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, पारिवारिक, राजनीतिक जो विसंगतियां थीं, उन पर चोट करते थे। तो उस दौरान के नाटकों में भी आपने यही पाया, जैसे कि वैदिक हिंसा, हिंसा न भवती, भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, ये सब जो नाटक उस दौर के थे भारतेंदु युग के, उनमें देशभक्ति की चेतना थी। और उसके साथ भारतेंदु युग में नील देवी, सत्य हरिश्चंद्र, पाखंड विडंबन, उनके नाम भी ऐसे होते थे, पाखंड विडंबन। अब इससे अपने आप में ही समझ में आ रहा है कि इस नाटक में किसी ना किसी पाखंड पर चोट की जाएगी। सती प्रताप, तो इस तरह के मुद्रा राक्षस, कर्पूर मंजरी, विद्या सुंदर, दुर्लभ बंधु, तो नाटक का शीर्षक ही अपने आप में नाटक देखने वाले को, पढ़ने वाले को कोई ना कोई एक राय दे जाता था और उसमें कुछ ना कुछ ऐसा होता था, खास तौर से भारतेंदु जी के आसपास के नाटकों में, कि वो काव्यात्मकता जो होती थी वो ऐसी होती थी कि देखने सुनने वाला उसे याद रख पाता था। जैसे कि अब जब अंग्रेजी राज के विषय में बहुत पब्लिक को जन आंदोलन करना है, जनता को जगाना है, तो प्रगटाऊं रवि कुल रवि निशी बीजी प्रता कमलगन फूले, अब इसके साथ एक जोश आता है। और मंद परे रिपुगन तारासम जन्मे तम अनु अनुमूले, तम उन्मूले, तम उन्मूले मतलब इस अंधकार का विनाश करना है। तो इस तरह की जो भाषा शैली हुआ करती थी, प्रस्तुति हुआ करती थी, तो वो नाटक करने वाले के साथ सुनने वाले के, देखने वाले के मन में विचार करता रहता था, मन में मस्तिष्क में गूंजता रहता था और उनमें बड़े आह्वान होते थे, उन संवादों में बड़े आह्वान होते थे। जैसे एक और आप देखें कि वो कहता है, हे भारत भुवनाथ भूमि निज, हे भारत भूमिनाथ भूमि निज, बूढ़त आने बचाओ, हम सब डूब रहे हैं, आइए हमें बचाइए। तो एक आह्वान होता था। तो ये भारतेंदु युग के नाटकों की एक लंबी परंपरा है। इसके बाद में हमारा अगला युग आया जिसमें कि द्विवेदी युग आया। द्विवेदी युग में नाटक सृजन अगर के दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो ये थोड़ा ज्यादा अच्छा नहीं हुआ। इसमें नाटक बहुत ज्यादा नहीं लिखे गए द्विवेदी युग में, क्योंकि उसमें पौराणिक, ऐतिहासिक, सामाजिक, रोमांचकारी विषयों पर तो लिखे गए, कुछ प्रहसन, प्रहसन मतलब सिर्फ हंसाने के लिए, सिर्फ मनोरंजन के लिए, और इनमें राष्ट्रीय भावना और चेतना और समाज सुधार की दृष्टि से लिखा गया, लेकिन थोड़ा सा हास हो गया क्योंकि इसमें थोड़ी सी उपदेशात्मकता ज्यादा आ गई, थोड़ा सा उपदेश भाव ज्यादा आ गया। जो नाटक का जो चरित्र था ना, वो एक आदर्श की स्थापना के लिए थोड़ी सी भाषाई शैली में दुरूहता आ गई, थोड़ा सा ज्यादा ही सुधारात्मक आंदोलन के रूप में उपदेश देने की प्रवृत्ति के कारण। अब जैसे कंसवध है, करुणालय है, राज्यश्री है, कुरुवन दहन है, सेनापति ऊदल है, भारत दुर्दशा है, वृद्ध विवाह है, नेत्रोन्मीलन है। तो इन नाटकों में क्या हुआ कि ये थोड़ा सा उपदेश की तरफ ज्यादा मुड़ गए, तो बहुत अच्छे नाटक उस युग में नहीं मिलते हैं। हालांकि उस युग में बंगला से और अन्य भाषाओं से, अंग्रेजी से खास तौर से, अंग्रेजी से और बंगला से नाटकों का अनुवाद पर्याप्त हुआ। रंगमंच पर ये एक नया दृश्य देखने को मिलता है द्विवेदी युग के आसपास में कि बंगला और अंग्रेजी से अनुवादित नाटकों का भरपूर मंचन हुआ। अब आता है प्रसाद युग। प्रसाद युग में क्या हुआ कि हिंदी के नाटकों का एक बहुत ही इसको हम बहुत समृद्ध युग कह सकते हैं, क्योंकि प्रसाद जिस तरह के समस्त प्रतिभाओं के कलाकार थे, साहित्यकार थे, उन्होंने गद्य लिखा, पद्य लिखा, कहानी लिखी, नाटक लिखा, सब कुछ जो लिखा, तो जो जिस व्यक्ति से जुड़ा हुआ युग था, उस युग में प्रसाद जी के आसपास बहुत अच्छे नाटक लिखे गए। और क्यों? क्योंकि इस समय रंगमंच का तो थोड़ा सा अभाव हुआ, लेकिन एक प्रौद्योगिकी का जो नया युग था, नई सोच थी, नई शिक्षा व्यवस्थाएं थी, बाहर से आने वाली भी नई नई परंपराओं का और संस्कृतियों का समावेश भारत में हो रहा था, तो जहां से जो अच्छा मिल रहा था, देखने को मिल रहा था, पढ़ने को मिल रहा था, देश विदेश के जब लोग यहाँ आने लगे तो उनके साथ अनेक तरह के उपन्यास भी आने लगे और भाषाओं का भी साहित्य हमारे समाज में आया, हमारे साहित्यकारों ने पढ़ा। आप देखिए, प्रसाद को पढ़िए, प्रेमचंद को पढ़िए, अज्ञेय को पढ़िए, है ना, इन लोगों को आप पढ़िए, इनके साहित्य में आपको हमारे देश से अलग कितने ही विदेशी साहित्यकारों के उद्धरण मिलते हैं, कोटेशन मिलते हैं, कितने ही हजारों हजारों सैकड़ों सैकड़ों लोगों के नाम आपको प्रसाद के, अज्ञेय के, प्रेमचंद के, इनके साहित्य में मिल जाएंगे। कहाँ से मिल जाएंगे, क्यों मिल जाएंगे? क्योंकि ये उतना पढ़ते थे। तो वो सब चीजें जब हमारे समाज में आई, हमारे साहित्यकार ने बाहर के साहित्यकारों को पढ़ना शुरू किया, तो इसका प्रभाव हमारी नाट्य शैली पर भी पड़ा, नाट्य परंपरा का भी जो तब उस समय जो हमारी नाटक की परंपरा थी वो और समृद्ध हुई और बहुत अच्छे अच्छे नाटक लिखे गए, जैसे कि जन्मेजय का नाग यज्ञ, विशाखा, अजात शत्रु, कामना, स्कंद गुप्त, एक घूंट, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, ये सब जो नाटक थे, करुणालय और प्रायश्चित, ये सज्जन, ये इतने बढ़िया नाटक। और खास तौर से मैं समझता हूँ स्कंद गुप्त को तो आप में से कोई भूल नहीं सकता, हमेशा पढ़ने लायक एक नाटक जिसको आप कभी भी खोलिए, आपको कहीं से भी खोलिए, आपको एक अलग ही आनंद मिलेगा। तो ऐसे नाटक प्रसाद युग में लिखे गए। और क्योंकि प्रसाद का व्यक्तित्व बड़ा ही विस्तृत फलक का था। तो उस दौर में रोमांटिक नाटक भी लिखे गए और ऐसे नाटक लिखे गए जो कि नाटक की कला के साथ साथ विकसित हो रहे थे। कलाकार की भी प्रतिभा का परिमार्जन हो रहा था, भाषा का भी परिष्करण हो रहा था, शुद्धिकरण हो रहा था, संशोधन हो रहा था। तो ऐसे दौर में जहाँ परमार्जित भाषा बोली जाती थी, कल्पनाशीलता को एक बड़ी ऊंचाई मिल रही थी इस दौर में। इमेजिनेशन, साहित्यकार का, कथाकार का, कहानीकार का, नाटककार का, लेखक का, कवि का इमेजिनेशन, उसकी कल्पनाशीलता, ये एक बड़ी उतंग ऊंचाई पर थी। तो नाटककार भी इससे अछूता नहीं रहा और बहुत अच्छे अच्छे नाटक लिखे गए, बहुत अच्छे अच्छे चरित्रों की कल्पना से उनका निर्माण किया गया, चरित्र चित्रण किया गया, व्यक्ति वैचित्र हुआ, एक फिर अलग तरह के विचित्र विचित्र लोग भी पैदा हो रहे थे। तो जीवन प्रसंग में, जीवन प्रसंग में जितनी तरह की परिस्थितियां थीं उन सबको समाहित करते हुए नाटक लिखे जा रहे थे। तब देखिए इसी दौर में प्रसाद जी के साथ ही कितना बढ़िया बढ़िया नाटककार हुए। तो वो जो नाटककार हुए उस दौर में दो भागों में बांटा जा सकता है। एक तो वो जो प्रसाद के जैसे ही लिख रहे थे, और कुछ लोग थे जो प्रसाद के जीवन काल में ही प्रसाद की शैली से विरोध में भी लिख रहे थे। और आप जानते हैं कि किसी भी विधा का, किसी भी व्यक्ति का तभी विकास होता है जब उसके दोनों पक्ष विकसित होते हैं, एक दिशात्मक विकास विकास नहीं होता है। जब विरोध होते हैं तभी विकास होता है। कुंवर बेचन जी की फिर लाइन में याद करके आपको बताऊं कि जिसमें लौ है विरोधों में और चमकेगा, जिसमें लौ है विरोधों में और चमकेगा, किसी दिए पर अंधेरा उछाल कर देखो। जिसमें लौ है विरोधों में और चमकेगा, किसी दिए पर अंधेरा उछाल कर देखो, तुम्हारे सीने की जलन भी कुछ कम जरूर होगी, तुम्हारे सीने सीने की जलन जरूर कुछ कम जरूर होगी, किसी के पांव से कांटा निकाल कर देखो। तो जब आप किसी के पांव से कांटा निकाल कर देखते हैं ना, तब आपके अपने सीने की जलन कमजोर होती है, और जिसका विरोध होगा वही और चमकेगा। तो प्रसाद युग में जो इतना बढ़िया नाटक का युग, स्वर्णिम युग माना जाता है, उसका कारण यही रहा कि हरिकृष्ण प्रेमी, वृंदावन लाल वर्मा, रामकुमार वर्मा, चंद्रगुप्त विद्यालंकार, गोविंद वल्लभ पंत, सेठ गोविंद दास, उदय शंकर भट्ट, जगन्नाथ प्रसाद मिलिंद, लक्ष्मी नारायण मिश्र, चतुरसेन शास्त्री, पांडे लोचन शर्मा, सीताराम चतुर्वेदी, इंद्रदेव विद्यालंकार जोशी, भवानी दत्त, राम वृक्ष बेनीपुरी, लाला किशन चंद जेवा, कितने ही लोग थे जो प्रसाद के आसपास जिन्होंने लिखना शुरू किया।
तो इससे क्या हुआ कि उस युग में बहुत नाटक लिखे गए और बहुत कालजयी नाटक लिखे गए, जिनको कि बहुत पाठक मिले और वो शैली, शिल्प, विशेषता के आधार पर एक विस्तृत फलक पर लिखे जा रहे थे। कोई किसी की नकल नहीं कर रहा था, जिसको जो भाव लगता था समाज में, जिसको जो दिखाई देता था, उसके आधार पर उसकी लेखनी चलती थी। तब इसका लाभ क्या हुआ कि उन्नीस सौ उनतीस और 30 के आसपास में हम नाटक परंपरा में एक ऐसे युग में पहुँच गए जहाँ पर यथार्थवादी और समस्या मूलक नाटक लिखे जाने लगे। क्यों? क्योंकि समाज में रहने वाला नाटककार समाज से, समाज की समस्याओं से, समाज की संवेदनाओं से वो अछूता नहीं रहा। भवानी प्रसाद मिश्र जी ने कहा ना है कि मैं संवेदना पकड़ के लाता हूँ, संवेदना पकड़ता हूँ। तो संवेदना पकड़ने की बात थी। भवानी जी भाई ने कहा कि ये जो विचार है ना, ये मुंडेर पे बैठे हुए पक्षी की तरह होता है, तो इसको आप जैसे ही मुंडेर पर बैठा है वैसे ही पकड़ लीजिए। तो ये चीज उस युग के नाटककारों ने, साहित्यकारों ने अच्छी तरह समझ ली। जैसे ही कोई विचार आया उन्होंने उस पर लिखा, तो इससे बहुत विस्तार हुआ, बहुत विकास हुआ। हर तरह की समस्या, हर तरह की शैली, हर तरह की भाषा और उन समस्याओं के समाधान, लंबी लंबी भूमिकाएँ, लंबे गहरे समाधान, इनके साथ नाटक लिखे जाने लगे। तो इसका विकास का मूल मुद्दा क्या रहा कि जैसे जैसे हमारे साहित्यकार की बौद्धिकता, जिसको हम इंटेलेक्चुअलिटी कहते हैं, जब वह विकसित, जैसे जैसे विकसित हुई, उसके साथ साथ ही हमारे नाटककार ने, हमारे साहित्यकार ने अपनी बौद्धिकता का उपयोग अपनी रचनाओं में किया और वही पात्र रचे, उन पात्रों के मुँह से वही कहलवाया जो उस समय का यथार्थ था, जो सच था। तो इसमें क्या हुआ? इसमें अब पीढ़ियों का द्वंद्व आया, पुरानी पीढ़ी से नई पीढ़ी का एक द्वंद्व आया, क्योंकि पुरानी पीढ़ी पारंपरिकता के साथ, अपनी परंपराओं के साथ, अपनी मान्यताओं के साथ, उन कुरीतियों के साथ चलती थी और नई पीढ़ी एक नवयुग में प्रवेश कर रही थी। तब इन दोनों द्वंद्व के कारण तर्क वितर्क आया, विचार विमर्श आया, एक दूसरे की मान्यताओं का खंडन मंडन आया। और जब ऐसी परंपरा विकसित होती है विचार विमर्श की, तब हमको जब विचार विमर्श रुकता है उस समय बहुत अच्छी चीज लिखी जाती है जब विचार विमर्श होता है के वनस्पति।
तो ये प्रवृत्तियां हमारे प्रसाद युग के नाटक में आई। अब प्रसाद के बाद के नाटकों का एक बहुत लंबा इतिहास है। प्रसाद के बाद के नाटकों में क्या हुआ, जैसा होता है कि एक बड़ा आदमी होता है, अधिकांश लोग उसको फॉलो करते हैं, उसका अनुगमन करते हैं। तो प्रसाद के बाद के नाटकों में भी वही चला, पौराणिक नाटक लिखे गए, गीत नाटक लिखे गए, प्रतीक नाटक लिखे गए, आदर्श स्थापित करने के लिए लिखे गए, तो ये ऐतिहासिक भी लिखे गए। अब इस सब में क्या हुआ कि प्रवाह बहुत अच्छा बना रहा, नाटक साहित्य समृद्ध बहुत हुआ और इतना नाटक साहित्य लिखा गया कि अगर आप देखें कि 1933 से लेके तीस बत्तीस से तीस से मान लीजिए तीस बत्तीस से लेके और जब आप साठ तिरसठ तक आते हैं तो आपको आप इतनी लंबी सूची बन जाएगी आपके पास। आप देखें आज से अगर आप शुरू करें तो अगर आप यात्रा करें, जैसे आप शुरू करिए तिरसठ पैंसठ से पीछे की ओर जाएं तो लहरों के राजहंस, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, अम्बपाली, मानव प्रताप, पहला राजा, शारदिया, कोणार्क, कश्मीर का कांटा, अशोक, गणध्वज, रक्तदान, प्रकाश स्तंभ, आहुति, प्रतिशोध, स्वप्न भंग, शक विजय, सिंध पतन, विक्रमादित्य, दाहर, झांसी की रानी, ये कितने नाटक आपने उस दौर में देखे। तो उस दौर में बहुत मजबूत परंपरा। और उसके बाद आप आइए मोहन राकेश का आषाढ़ का दिन, कोणार्क, नया नाटक का जो दौर चला, तो ये सब जो रंगमंच के लिए ही लिखे गए नाटक थे, जो कि आज भी बहुत प्रसिद्ध हैं। आज भी हर जगह उनका मंचन, रंगमंच पर उनकी प्रस्तुति होती है। अब संवेदनाएं और शिल्प थोड़ा अलग-अलग हुए। पहले क्या था कि नाटककार समाज की मूर्त समस्याओं को सामने रखता था। अब क्या हुआ, शिल्प में थोड़ा सा भेद हुआ, भेद हुआ, थोड़ा सा बौद्धिकता आई, थोड़ा सा गंभीरता आई, थोड़ा सा चेतनता आई, दर्शक और श्रोता भी जागरूक हुआ, दर्शक का भी तर्क जगा, उसकी भी बौद्धिकता जगी, वो भी चीजों को तथ्यों के आंकड़े में देखने लगा, उनका छीछा लेदर करने लगा, जिसको कि आप अंग्रेजी में पोस्टमार्टम कहते हैं। आज का दर्शक हो तो आप कोई भी नाटक प्रस्तुत करिए, वो तुरंत नाटक देखते देखते गूगल करके देखेगा कि सामने वाला पात्र सही बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है।
तो जब इस तरह का परिवर्तन जब आता है तो इन सब के साथ जो हमारी रंगमंचीय प्रतिबद्धता होती है उसमें भी परिवर्तन आने लगते हैं, तो हमारे रूपांकन का तरीका भी बदलने लगता है। तो जब नया तरीका आया तो फिर नया नाटक आया और उसके साथ ही नई तार्किकता आई, नए लक्ष्य आए। पौराणिक कथाओं को भी हमारे आज के साहित्यकार ने एक नई दृष्टि से देखना शुरू किया। नरेंद्र कोहली ने नौ खंड महासमर के लिख दिए, हमारे महाभारत के पूरे कथानक को नई दृष्टि से लिख दिया। देवीदत्त पटनायक ने हमारे पौराणिक पात्रों को एक नई दृष्टि दे दी। तो जैसी जैसी समाज में बौद्धिकता, तार्किकता, प्रस्तुतिकरण की प्रौद्योगिकी आई और जैसे जैसे हमारी समझ बढ़ी, उन चीजों के साथ हमने हमारे नाटक और अन्य विधाओं का भी परिमार्जन होता देखा, शुद्धिकरण होता देखा, विकास होता देखा और हर चीज हर चीज आस्था से अनास्था की ओर मुड़ती हुई तर्क की ओर चलती गई। संवेदनशीलता अवश्य बढ़ी, एहसास बढ़े, लेकिन कुछ रचे हुए मिथक टूटे भी, कुछ बुत जो बना के रखे हुए थे वो टूटे भी, कुछ बुत तराशे गए, कुछ बुत टूट गए, कुछ परंपराएं नई बनी, कुछ परंपराएं पुरानी टूट गईं और इस पूरी प्रक्रिया में नया शिल्प बना, नई संवेदना बनी, नई भाषा बनी, नई प्रस्तुति बनी, वक्ता लेखक भी नए आए, दर्शक भी नए आए। पुराने जो पारंपरिक दर्शक थे वो इस नए रंगमंच से अपना तादाद में नहीं बिठा पाए, तादाद में नहीं बिठा पाए, नए दर्शक आए। पहले नाटक देखने जाने के लिए आदमी बहुत फुर्सत में जाता था, आज के दर्शक के पास एक दिन में चार-चार नाटक देखने का उसको लोभ लगा। बहुत बड़े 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 थिएटर बन गए, एक व्यापार, एक बाजार, एक बहुत बड़ा अभिजात्य वर्ग नाटक से जुड़ गया, रंगमंच से जुड़ गया, अनेक संस्थाएं खड़ी हो गईं, अनेक ट्रेनिंग सेंटर्स खुलने लग गए। तो इस तरीके से अब उसके अनुरूप ही अब क्या होने लगा, अब ये होने लगा कि जो साठोत्तर जो काल था, अब नया नाटककार आ गया, अब उसमें एक नया निर्देशक भी आ गया। पहले नाटककार अकेला एक नाटक लिखता था, वही अपने पात्र सृजित करता था, वही अपने पात्रों के संवाद लिखता था।
तो अब क्या हुआ, नई प्रौद्योगिकी में नया एक रंगमंच निर्देशक आ गया, एक नया नाटक लेखक आ गया, नए नए पात्र आ गए। वो पात्र भी ऐसे आए जो पश्चिमी देशों से या पश्चिमी प्रशिक्षण पद्धति से निकल कर आए थे। तो अब नए लाइट सिस्टम आ गए, नए साउंड सिस्टम आ गए, स्टेज ऑटोमेटिक आ गई, मैकेनाइज्ड स्टेज आ गई, मशीनीकृत स्टेज आ गई, पर्दे हाइड्रोलिक सिस्टम से उठने बंद होने वाले पर्दे आ गए, लाइट इफेक्ट आ गया। तो क्या हुआ कि अब जो जैसे बर्तोल ब्रेख्त के जो नाटक थे, अब वो आक्रोश गर्भित रंगमंच होना, अब जैसे आप का जो भाव है, एक पात्र जो अपने संवाद से पहले भाव पैदा करता था, क्रोध पैदा करता था, घृणा पैदा करता था, उसकी डायलॉग डिलीवरी, उसकी प्रस्तुति दर्शक के मन में एक भाव पैदा करती थी। अब क्या होने लगा कि अब दर्शक के मन को बनाने के लिए, दर्शक के मन में वह भाव पैदा करने के लिए बहुत से बाहरी तत्व काम करने लगे। लाइट, साउंड, पर्दा, बहुत सी ऐसी चीजें। तो जो बर्तोल ब्रेख्त के जो नाटक हैं वो आक्रोश गर्भित रंगमंच, जिसको एंग्री थिएटर या महाकाव्यात्मक रंग प्रयोग, एपिक थिएटर, या आयनेस्टो और बेकट के जो विसंगत रंग प्रयोग यानी एब्सर्ड थिएटर, ये सारे के सारे नाटक के शिल्प और संवेदना होने लगी। और हमारी जो परंपरागत जो नाट्य अभिव्यक्ति थी उससे हमें अलग करने का एक प्रयास देखने को मिला और बिल्कुल दो अलग-अलग दर्शन नाटक के होने लगे कि एक अस्तित्ववादी दर्शन होने लगा और एक जो हमारे पहले हमारे नाटककार जो लिखते आ रहे थे वो सब होने लगा। तो अब इसमें कुछ थोड़ा सा प्रयोग भी किए गए कि नई प्रौद्योगिकी में हमारे पुराने नाटकों को भी ढाला गया। जैसे कि ब्रेख्त की जो धारणा थी वो थी अस्तित्व खोजी मानव की झलक, और ये हमारे यहाँ जगदीश चंद्र माथुर के कोणार्क में आई थी। तो उस टेक्नोलॉजी का, उस प्रौद्योगिकी का प्रयोग जो हमारा जगदीश चंद्र माथुर का उन्नीस सौ चौसठ का, उन्नीस सौ छियालीस का नाटक था कोणार्क, उसमें हमने कुछ प्रयोग किए। तो इस तरह से आज आधुनिक युग में आप देखिए कि बहुत से पुरानी चीजें, राम की शक्ति पूजा का नाट्य मंचन होता है, बड़े बड़े ग्रुप लगे हुए हैं उसको बनाने के लिए। रश्मिरथी का नाट्य रूपांतरण होता है। तो आज की प्रौद्योगिकी से नाटक परंपरा में एक अस्तित्ववादी दर्शन और एक वैचारिक दर्शन, एक धर्ममूलक अस्तित्ववाद जिसको कि हम रिलीजियस एग्जिस्टेंट आइडियोलॉजिज्म कह सकते हैं, और अनीश्वर मूलिकवाद यानी अनीश्वर मूलक अस्तित्ववाद, ये बहुत सारे वादों के बीच में भी हमारी नाटक परंपरा अब अच्छी से अच्छी तरह आ रही है। नाटक एक विमर्श है। किर्केगार्ड धर्ममूलक अस्तित्ववाद के जो प्रेरक थे, तो जो सात्र हैं अनीश्वर मूलक ये अस्तित्ववादी विचारक थे, इन दोनों ही परंपराओं में अच्छी नाटक रचना हुई है, अच्छा साहित्य लिखा गया है। अब जैसा कि हर विधा के साथ होता है, हमारे नाटक के साथ भी हुआ। हुआ क्या कि जैसी जैसी देश की या विश्व की जो परिस्थिति होती है, युद्ध, अकाल, भुखमरी, बाढ़, विभीषिका, सूखा, हमारे धार्मिक मान्यताओं में परिवर्तन, व्यक्ति की स्वतंत्रता, फिर राष्ट्र की स्वतंत्रता, फिर हमारी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, वैचारिक स्वतंत्रता, तो ये जो स्वतंत्र होने की जो चाहत है, स्वतंत्र होने की जो चाहत है, इस चाहत से भी साहित्यकार अछूता नहीं रह सकता। साहित्यकार को, साहित्यकार क्योंकि समाज में ही जीता है, साहित्यकार का भी कोई ना कोई धर्म होता है, कोई विचारधारा होती है। जो समाज में जैसी धारा चल रही होती है, जैसा कोई वाद या कोई विवाद या कोई संवाद, ये जो कुछ भी चल रहा होता है, साहित्यकार के सामने वे सभी चीजें पात्र होती हैं। कहानीकार लिखते समय कहीं दूर नहीं जाता है, बौद्धिकता है उसके पास, किंतु उसका पात्र कहीं उसके आसपास ही है। एक बार प्रेमचंद इलाहाबाद गए और महादेवी जी से मिलने जाना था, वो उनके घर गए।
महादेवी जी कुछ लिख रही थी तो वो प्रेमचंद को पहचान नहीं पाया जो उनका माली था, वो खेत में काम कर रहा था। तो उन्होंने पूछा कि महादेवी जी हैं कि यहाँ बैठी है, कुछ लिख रही हैं, बिटिया कुछ लिख रही हैं। तो वहीं आराम से वो बरगद के पेड़ के नीचे आराम से एक चबूतरा सा वहाँ बैठ गए, आराम से उससे बतियाने लगे। और बताइए घर में कौन कौन है, बेटा क्या करता है, और बिटिया की शादी वादी हो गल बा, इस तरह से वो बात करने लगे। अब काफी देर हो गई तो महादेवी जी ने अंदर सुना कि मालिक किससे बतिया रहा है इतनी देर से। तो वो बाहर आई तो देखा कि प्रेमचंद बैठे हुए हैं। तो उन्होंने कहा अरे आप आए, कब आए, बताया नहीं। अरे मुझे बता दिया होता। तो प्रेमचंद ने कहा कि नहीं, हम आपको क्यों बताते, हम तो अपने पात्रों से बात कर रहे थे, आप लिख रही थी, हम अपने पात्रों से बात कर रहे थे। तो मेरे कहने का आशय ये है कि ये जो हमारा साहित्यकार होता है, ये इसी समाज का अंग होता है, ये अपने पात्र यहीं से लाता है, कहीं बाहर से नहीं, कहीं से आयातित पात्र नहीं होते। बौद्धिकता से पात्रों का सृजन जासूसी उपन्यास में या प्रौद्योगिकी फिल्मों में किया जा सकता है, लेकिन साहित्य का जो सही स्वरूप है वो यही है कि जब वो पात्र हमें हमारे आसपास ही जीवंत अवस्था में मिलता है, वह रचना कालजयी होती है कि उस रचना का पात्र, जैसे कोई बुरा मत मानना, अगर किसी का मामा बड़ा खुरापाती हो, हमेशा कोई ना कोई षड्यंत्र बुनता रहे, तो हम लोग अपने घरों में क्या कहते हैं, आ गया शकुनी मामा, कहते हैं ना। तो रामायण के कथाकार की ये सबसे बड़ी सफलता है कि उसके पात्र हजारों लाखों वर्ष बाद भी जिंदा हैं, उनके नाम जिंदा हैं। आज लाखों वर्ष बाद भी कोई माँ बाप अपनी पुत्री का नाम कैकेयी या मंथरा नहीं रख सकते, शूर्पणखा नहीं रख सकते। यानी कि जहां पात्र एक प्रवृत्ति का सूचक बन जाता है, ऐसी रचनाएं जब कोई साहित्यकार देता है तब वही कालजयी साहित्यकार बन पाता है। और मनुष्य जाति के लिए यही एक दुखद नियति है कि जहां हमें कुछ भी चाहिए, हमें सबसे पहले चुनाव करने की स्वतंत्रता चाहिए होती है। हम चुनाव की स्वतंत्रता चाहते हैं और सारा का सारा द्वंद्व संघर्ष इस स्वतंत्रता को ही पाने का है। साहित्यकार के सामने भी यही द्वंद्व है, चाहे वो भारतेंदु युग से पहले का साहित्यकार हो, नाटककार हो, चाहे वो आज का आधुनिक साहित्यकार हो। हमारे अस्तित्व की पहचान, हमारे अस्तित्व का संकट, हमारे अस्तित्व की खोज, ये हर रचना के मूल में है। और जैसे जैसे प्रौद्योगिकी युग बढ़ा है, यह भूख और बढ़ी है। इसीलिए साहित्य सृजन निरंतर जारी है। द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, अस्तित्व के ऊपर संकट खड़ा हुआ, बहुत सारी विचारधाराएं विश्व में चली, तो उस विचारधाराओं में साहित्य लिखा जाने लगा। साहित्य, हर साहित्यकार का फिर अभीष्ट द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की परिस्थितियां हो गईं, तो उस समय नाटकों में भी आप चाहें तो इसी तरह के बहुत से आपको ऐसे नाटक मिलेंगे जहाँ पे कि न तो कोई कथानक है, न कोई कथा पुरुष है, न नायक है, न नायिका है, न कोई व्यवस्था है, न कोई निश्चित मूल्य की स्थापना है, न आत्मसम्मान है। तो ये क्या था? ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद का जो विश्व था उसका यथार्थ था। हर राष्ट्र टूटा फूटा था, हर राष्ट्र छिन्न भिन्न था, अर्थव्यवस्थाएं छिन्न भिन्न थी, सामाजिक ताना वाना टूटा हुआ था, संबंध टूटे हुए थे, व्यक्ति टूटा हुआ था, राष्ट्र टूटे हुए थे, कोई व्यवस्था नहीं थी, कोई सिस्टम नहीं था, कोई मूल्य नहीं थे, कहीं कोई आग्रह नहीं था। तो उस समय ऐसे नाटक लिखे गए। अब इसके साथ ही आप देखिए कि बहुत सारे नाटक ऐसे भी हुए कि जो हमेशा आपको याद रहेंगे, हमेशा आप कुछ ना कुछ आप उनसे पाएंगे, लिखेंगे, पढ़ेंगे, उनको देख के आपको बहुत अच्छा लगेगा। जैसे आप कुछ नाटक के नाम देखें, ये सूर्यमुख है, एक सत्य हरिश्चंद्र है, मिस्टर अभिमन्यु है, दर्पण है, अब्दुल्ला दीवाना है, सूखा सरोवर है, मादा कैक्टस है, अंधा कुआं है, आषाढ़ का दिन मोहन राकेश का आपने हमेशा पढ़ा होगा, लहरों के राजहंस है, आधे अधूरे है। आधे अधूरे की चर्चा कल हम लोग एक वेब मीटिंग में थे, विश्व के कई विश्वविद्यालयों में पढ़ाए जाने वाले पाठ्यक्रम की एक चर्चा आ, हम लोग शाम को एक मीटिंग में कर रहे थे, जिसमें कि सिंगापुर से, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से, अमेरिका से, मॉरिशस से, सूरीनाम से, फिजी से, ऑस्ट्रेलिया से, लंदन से बहुत सारे दस बारह पंद्रह साहित्यकार, पंद्रह से ज़्यादा अट्ठाईस तीस के करीब लोग थे। तो आ, एक प्रोफेसर कैम्ब्रिज की थी तो वो आधे अधूरे के लिए बता रही थी प्रोफेसर अनुसुईया कि आधे अधूरे को वहाँ लोगों ने, खास तौर से सिंगापुर के बच्चों ने इतना पसंद किया कि जो बच्चे पहले हिंदी में अच्छे अंक नहीं लाते थे, जैसे ही आधे अधूरे पाठ्यक्रम में जोड़ा गया, अगले वर्ष से बच्चों के बहुत अच्छे अंक ओ लेवल की परीक्षा में आने लगे। तो ये जो नाटक की क्या खासियत रही कि उससे लोगों ने, बच्चों ने अपनी एक, अपना तादाद में स्थापित किया। अंधा युग कितना अच्छा नाटक था, एक पूरे के पूरे युग की कहानी, पूरा पूरा का पूरा युग का चित्रण है। सुरेंद्र वर्मा का द्रौपदी, सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण, आठवां सर्ग, अपना अपना जूता, हत्या एक आकार की, अज्ञेय का एक बहुत प्यारा नाटक था उत्तर प्रियदर्शी, त्रिशंकु, डॉक्टर शंकर शेष का एक और द्रोणाचार्य, है ना, एक और द्रोणाचार्य, और प्रजा ही रहने दो। नरेंद्र कोहली ने भी एक बहुत अच्छा नाटक लिखा, शंबूक की हत्या, है ना। तो शुतुरमुर्ग, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने बकरी नाम से नाटक लिखा। तो ये सब नाम ऐसे थे कि आप साहित्यकार के साथ साथ इनको पढ़ना चाहते थे। सिंहासन खाली है, मरजीवा, तिलचिट्टा, धोवास, देवयानी, तीसरा हाथी, उलझी आकृतियां, दरिंदे, उत्तर उर्वशी, और एक विद्यार्थी ने भी अंधा युग की चर्चा ही की। तो ये बड़े ऐसे नाटक रहे जिनको बार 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 कितनी भी बार आप पढ़ें, आपको लगेगा कि एक बार पढ़ने से आपको तृप्ति नहीं मिली, आपको और कुछ पढ़ना पड़ेगा। तो ऐसे नाटककारों की जो नाट्य सृष्टि है, जब वो नाट्य सृष्टि हर स्तर पर एक समझ का विकास करते हुए, समझ का विकास, समझ का विकास करते हुए यदि आपको, आपको यानी कि नाटक देखने वाले को या सुनने वाले को या पढ़ने वाले को अगर वह एक ऐसे मोड़ पर ले जाकर छोड़ती है जहां स्तब्धता है, जहां एक अनुत्तरित प्रश्न है, जहां एक ऐसी उलझन है जिसे कि बड़े आसान तरीके से सुलझाया नहीं जा सकता, यानी आप उसमें उलझ गए, एक ऐसी तरलता जहां आपको कोई रचना छोड़ती है, तब वो आप उससे जुड़ते हैं। अंधेरे कमरे, अंधेरे कमरे आप पढ़ते जाइए, पढ़ते जाइए, आपको पूरे उसके साथ, उपन्यास के साथ आपको कहाँ कहाँ नहीं गुजरना पड़ेगा।
शंभू की हत्या पढ़िए, आपको लगेगा कि इतने युगों पुरानी कहानी आपके साथ आज है। नरेंद्र कोहली ने एक और शरणम नाम से एक छोटा सा उपन्यास लिखा है। तो शरणम में उन्होंने गांधारी और धृतराष्ट्र के साथ गीता के पूरे ज्ञान को लिया है। अब गीता जैसी ज्ञानात्मक पुस्तक को उन्होंने इतनी गया, इतनी पठनीयता के साथ प्रस्तुत किया है। तो ये हमारे साहित्यकारों की एक बहुत मज़बूत क्षमता रही है कि उन्होंने सब कुछ लिखा है और इस रूप में प्रस्तुत किया है कि एक बहुत बड़ा नाटक पढ़ने वाला, नाटक करने वाला रंगमंच का हमारे पास वर्ग बना। फिर एक जनवादी नाटक की बात आती है कि जब हमारे देश में, पूरे विश्व में मार्क्सवाद का प्रभाव बढ़ने लगा तो फिर यथार्थवादी नाटक होने लगे। मजदूर का संघर्ष, वर्ग संघर्ष, सर्वहारा की क्रांति, मार्क्सवादी विचारधारा तो ये ये प्रयोग जहाँ जहाँ जिन नाटकों में हुए, और ये खाली फिर हिंदी में ही नहीं हुआ। जहाँ जहाँ मार्क्सवाद, जहाँ जहाँ मिलें थी, जहाँ जहाँ मजदूर ज़्यादा था, जहाँ जहाँ फैक्ट्रियाँ थी, वहाँ इन सब चीज़ों का जैसे जैसे मार्क्सवाद पहुँचने लगा तो मार्क्सवाद के पहुँचने के साथ साथ ही मार्क्सवादी विचारधारा के प्रेरित होकर नाटक लिखे जाने लगे, नाटक खेले जाने लगे और फिर वो मंचों पर भी उनको प्रस्तुत किया जाने लगा। और ये कई भाषाओं में हुआ, हिंदी में भी हुआ, बंगला में भी हुआ, मराठी में भी हुआ। और पहले तो मूल नाटक का, जनवादी नाटक का उद्देश्य ये था कि ये जनवादी चेतना जागृत कर रहे थे और द्वितीय महायुद्ध का विरोध करना था। लेकिन वो विरोध किस लिए था कि जो सर्वहारा वर्ग था, जिसको कि वो मजदूर वर्ग कहते हैं, उनके हितों की रक्षा करना था और जो पूंजीवादी वर्ग था उसके खिलाफ एक विरोधी ताकत को खड़ा करना था। और ये विरोधी ताकत जिसका कि नायकत्व हिटलर कर रहे थे, उनके साथ खड़ा होना था। तो इसी उद्देश्य से उस दौर में हमारे वीर सावरकर ने एक नाटक लिखा था, जिसका नाम था दादा, और जाफरी ने एक नाटक लिखा था, यह खून किसका है। तो ये जनवादी नाटक की श्रेणी में आते हैं, जो कि उस दौरान उस दौरान लिखे गए थे द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, और ये काफी प्रचलित नाटक हुए जो कि उस समय मंच पर इनका मंचन किया जाता था और बहुत लोग देखने आते थे उनको। अब इसके बाद फिर और विजन भट्टाचार्य का जनान बंदी, जवान बंदी और नवान, ये सब नाटक हुए जो कि कई भाषाओं में भी लिखे गए, पढ़े गए। फिर राजेंद्र बेदी का एक नाटक था नकले मकानी, और जादू की कुर्सी, हबीब तनवर ने एक नाटक लिखा शतरंज के मोहरे, ये सब जो है दखन की रात, ये सब चीजें, ये सब नाटक जो लिखे गए। फिर एक नई परंपरा शुरू हुई कि फिर नाटक अलग से नहीं लिखे जाने लगे। फिर क्या होने लगा, जो बहुत प्रसिद्ध कहानियां थीं या उपन्यास का कोई अंश था, तो उन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की परिस्थितियों का चित्रण करने के लिए जनवादी नाटकों के रूप में कहीं कहीं से जो बहुत प्रसिद्ध कृतियां थीं उनके किन्हीं अंशों को लेना शुरू करके उनका मंचन शुरू कर दिया, उनका नाट्य रूपांतर शुरू कर दिया। कैसे? जैसे प्रेमचंद के उपन्यासों में गोदान था, सेवा सदन था, कर्मभूमि था, कफन था, ईदगाह था, कहानी थी, सवा सेर गेहूं थी। तो क्या हुआ कि इनके जो कथानक थे इनका मंचन शुरू करना शुरू किया। अब जैसे गोदान की जो परिस्थिति थी वो उपन्यास है, लेकिन उस उपन्यास को रंगमंच पर नाट्य रूपांतरित करके गांव की दुर्दशा, जमींदारों का आतंक, जमींदारों का अत्याचार, गरीब की दुर्दशा का चित्रण करने के लिए गोदान की जो कथा वस्तु थी वो बड़ी मुफीद रही, बड़ी अनुकूल रही, तो लोगों ने उसका भी मंचन किया। सवा सेर गेहूं, ठाकुर का कुआ, बड़े घर की बेटी, तो इन चीजों का भी जो कि नाटक के रूप में नहीं लिखे गए थे, किंतु प्रौद्योगिकी के बढ़ने के साथ साथ उनका मंचन करना और उनकी जो कथा वस्तु थी उस कथा वस्तु के साथ समाज के एक बहुत बड़े वर्ग की अनुरक्ति के कारण इन कथा वस्तुओं की कहानियों को या उपन्यासों को भी मंचित करने का प्रयास किया गया, जो कि बहुत सफल हुआ, जो कि बहुत सफल हुआ। तो ये हुआ जननाट्य का मंच प्रदर्शन शैली। अब साहब इसमें उस दिन बात आई थी, उससे पहले मैं बात करूं एक एब्सर्ड नाटक युग की। तो जीवन की जो विसंगति थी, जो अंधविश्वास थे, जो ऊल फिजूल के प्रसंग हमारे जीवन में आते रहते हैं, जो हमारी एक दिशाहीनता है जिससे कि जीवन कहीं गहरे अवसाद में भी चला जाता है, इन चीजों में घुस के जब नाटककार इनसे बाहर निकालने के लिए प्रयास करता है और कोई मंचन किसी रचना का करवाता है, तो उसको हमने एक तरह से मनोविज्ञान के साथ जोड़ते हुए एक संदेश देने के लिए जब हमने मंचन करना शुरू किया, हमारे कलाकारों ने, हमारे कथाकारों ने, तो बहुत से नाटकों का इस तरह से भी मंचन हुआ, जैसे कि ऊसर, एकांकी, बहुत सारे एकांकियों का मंचन बहुत आसान रहा। उपेंद्रनाथ अश्क, रामकुमार वर्मा, इन लोगों के उपन्यासों का भी, एकांकियों का भी बहुत अच्छा मंचन हुआ और वो भी फिर एक तरह से उपन्यास होते हुए या एकांकी होते हुए या कहानी होते हुए फिर वो नाटक परंपरा की भी वस्तु बन गए, नाटक परंपरा की भी धरोहर बन गए। जैसे अंधों का हाथी सरोज जोशी का नाटक था, है ना, मुद्रा राक्षस का नाटक था, तिल चिट्टा, मरजीवा और मोहन राकेश का मैड मिडलाइट, है ना, मैड डिलाइट, और इस तरह से और भी नाटक रहे जिनको के उस समय के आप एब्सर्ड नाटकों की श्रेणी में रख सकते हैं। जैसे भुवनेश्वर का ऊसर था, एकाकी था, विपिन अग्रवाल का कूड़े का पीपा था, लोटन, राष्ट्र सम्राट अपने देश देश में, और एक बहुत अच्छा नाटक था मौत एक कुत्ते की, कितना बढ़िया सीरियल रखा था, इसका नाम रखा, शीर्षक रखा था। तो त्रिशंकु एक नाटक था ब्रजमोहन शाह का। तो ये सब जनवादी नाटक की श्रेणी में थे। इसके बाद थोड़ा सा और आगे के युग में आते हैं, फिर आते हैं जब नाटक एक कला हो गई, फिर नाट्यकर्मी हो गए, नाट्यकर्मी फिर बड़े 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 आदमी होने लगे, बहुत पैसे वाले आदमी होने लगे, कलात्मक रूप से, एक्टिंग के रूप से बड़े सक्षम लोग होने लगे। फिर फिल्मों से, हिंदी फिल्मों से, मराठी फिल्मों में, बांग्ला फिल्मों में जो उस समय के बहुत अच्छे मुख्य कलाकार, हीरो, हीरोइन अथवा पात्र, साइड कलाकार, जब वो नाटक से वहां पहुंचने लगे, निफ्टा, इनिफ्टा, फीटा, टीफा, ये इतनी तरह की जो संस्थाएं खड़ी हो गई, नसरुद्दीन शाह, अमिताभ बच्चन, ये लोग जब नाटक से वहां पहुंचे, नाना पाटेकर, ये सब लोग जब नाटक करते थे पहले या रंगमंच करते थे या थिएटर करते थे, जब ये लोग फिल्मों में बहुत सफल होने लगे, तब लोगों का ध्यान इस विधा की ओर, इस रंगमंच की शक्ति की ओर और ज्यादा गया। और फिर क्या होने लगा, समस्या मूलक नाटक होने लगे। फिर और तनवर हाशमी नाम के एक नाट्यकर्मी थे, वो उन्होंने एक नया तरीका ढूंढा, और उन्होंने एक नया तरीका क्या ढूंढा कि फिर ये सब तामझाम हटा दो, सब तामझाम हटा दो, रोशनी हटा दो, पर्दे हटा दो, जितनी भी नाटक करने में तामझाम लगता है, व्यवस्थाएं लगती हैं, जो भी क्रिया, जो भी उनकी सामग्री लगती है, महंगाई लगती है, जितनी महंगी धन दौलत लगती है, मेकअप लगता है, फिर उन्होंने एक नया प्रयोग किया। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा कि समस्या को पकड़ो, एक समस्या लो और उस समस्या के आधार पर किसी भी सड़क के किनारे खड़े हो जाओ, किसी भी चौराहे पर खड़े हो जाओ और न कोई थिएटर चाहिए, न कोई प्रेक्षागृह चाहिए, न कोई साज सज्जा चाहिए, न कोई मेकअप चाहिए, बस 10-20 लोगों को इकट्ठा करो और रोजमर्रा की जो जिंदगी है, लोकल जिंदगी, स्थानीय जिंदगी, वहाँ की जो विडंबना है, वहाँ की जो समस्या है, वहाँ की जो विसंगति है, वहाँ का जो अंतर्विरोध है, उसे सामने मूल रूप में रखो और 10-20 लोगों को इकट्ठा करो। बल्कि करो भी मत, आप नाटक शुरू कर दो और जो जा रहा है, जो गुजर रहा है, वो उसे देखना शुरू कर लेगा और बस ये हो गया आपका नुक्कड़ नाटक। और इसके लिए कहीं आपको कोई रंगमंच नहीं बनाना है, कहीं आपको कोई स्टेज नहीं सजानी है, कोई झुग्गी झोंपड़ी के बीच की खाली जगह है, कोई मैदान है, कोई सड़क का चौराहा है, गांव की चौपाल है, स्कूल का ना मैदान है, कॉलेज का लॉन है, कोई छत है, कोई बस स्टैंड है, रेलवे स्टेशन है, और कहीं भी आप एक नाटक शुरू कर दीजिए और ये नाटक इस तरह से जो खुला नाटक होने लगा और ये सबसे पहले ये प्रयोग हुआ और ये बहुत प्रचलित हुआ। आज की तारीख में ये भी एक बहुत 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 सशक्त माध्यम है अपने दर्शकों तक, समाज तक ये बात पहुंचाने का, और इसमें कोई खर्चा नहीं होता। नाटक में आंसू संवाद होते हैं। हो सकता है आपके पास बहुत पहले का लिखा हुआ लिखित संवाद भी ना हो, लेकिन आंसू संवाद भी हो सकता है। एक समस्या आप लेके चले, दस पांच आपके पात्र हैं, आपने उस समस्या के ऊपर थोड़ा सा चिंतन मनन किया, चांदनी चौक में आप पहुंचे या भुवनेश्वर में आप कहीं पहुंचे, रेलवे स्टेशन के सामने आपने कोई समस्या देखी, देखा कि आपने गंदगी है, गंदगी वहां से कोई उठाता नहीं है, आपने एक बार किसी को शिकायत की, देखा आपकी शिकायत का समाधान नहीं हुआ, तो आपने क्या किया, गंदगी के ढेर के सामने आपने अपने चार पांच लोग लिए, एक ढोलक या थाली या कोई बर्तन लिया, सूटकेस लिया, कुछ भी लिया, हाथ लिया, पीटने लगे और कहने लगे, अरे देखो भाई इस म्यूनिसिपैलिटी के कमिश्नर को, अरे देखो भाई ये नगर पालिका के अधिकारियों को, अरे देखो भाई ये कैसा देश है, अरे इस देश में हमेशा शुद्धता होती थी, पवित्रता होती थी, और आज देखो इस देश का हाल, भुवनेश्वर शहर के बिल्कुल बीचों बीच ये देखिए गंदगी का हाल, ये देखिए कूड़े के ढेर, और कहाँ से आएंगे अब सबरी के मीठे बेर। तो इस तरह से एक प्रस्तुति करते हुए आपने चलते हुए लोगों का ध्यान आकर्षित किया और आपने समस्या की ओर ध्यान आकर्षित किया। दस बीस पचास सौ लोगों ने आपकी बात को सुना, एक जन दबाव बना, एक प्रेशर बना। हो सकता है वहां से सामने से म्यूनिसिपैलिटी के कमिश्नर भी गुजर रहे थे, रेलवे के डीआरएम भी गुजर रहे थे, आपके क्षेत्र के काउंसलर भी गुजर रहे थे। उन्होंने इस चीज को देखा और उन्होंने महसूस किया, आपकी समस्या का समाधान हुआ। तो आपका जो संदेश था वो लोगों तक पहुंचा और कुछ लोग उससे जुड़े तो इस तरह का जैसे घोटाला, गंदगी, धार्मिक अंधविश्वास, झाड़ फूंक, पोंगापंथी, ये जो सब चीजें हैं, बहुत से सामाजिक समस्याएं, पारिवारिक समस्याएं, लड़कियों की शिक्षा, भ्रूण हत्या, एसिड अटैक, इस तरह की बहुत सी समस्याएं, इनमें से कोई भी समस्या उठा के आपने एक चौराहे पर इकट्ठा करके उसको लोगों के सामने प्रस्तुत कर दिया। इसमें आपका नृत्य भी हुआ, गाना भी होता है, डायलॉग डिलीवरी होती है, काव्यात्मकता भी होती है, गद्यात्मकता भी होती है। और मूल रूप से ये आया कहाँ से था, ये नुक्कड़ नाटक, ये जो हमारे ब्रेख्त थे, ब्रेख्त की जो नाटक शैली थी, नाट्य प्रदर्शन शैली से, वहां से ये नुक्कड़ नाटक आया, जिसका कि एक मौलिक पक्ष भी है कि ये अपने आप में बिल्कुल मौलिक है, इसमें कोई किसी की नकल नहीं, इसकी कोई एकेडमिक ट्रेनिंग नहीं, कोई शैक्षणिक इसका स्कोप नहीं कि नहीं आपको ऐसे ही करना है, ऐसे ही बोलना है। इसमें आलोचनात्मक टिप्पणी, इसमें व्यंग, इसमें कटाक्ष, इसमें आक्रोश, इसमें एक संदेश देने की भावना थी जिसमें कि आप किसी भी तरीके से सफल हुए तो वो आपका प्रयास सार्थक हुआ। और इसी में बादल सरकार, सफदर हाशमी, इन लोगों को सबसे ज्यादा श्रेय जाता है, जिन्होंने जुलूस, हत्यारे, औरत, मशीन, सहमत नाम से एक संस्था बनी, S A H M A T, Sahmat. Sahmat क्या थी? जो सफदर हाशमी थे, सफदर हाशमी दिल्ली या गाजियाबाद में ऐसे ही एक नुक्कड़ नाटक कर रहे थे और नुक्कड़ नाटक करते हुए ही उनकी जिस समस्या पर वो नुक्कड़ नाटक कर रहे थे, कुछ लोगों ने उनकी हत्या कर दी थी। तो ये अपने आप में इतिहास का एक सबसे दर्दनाक दौर रहा है। उनके नाम पर ही फिर सहमत हाशमी ट्रस्ट बना था और उन्होंने फिर बादल सरकार ने और बहुत सारे लोग इसमें जुड़े जिन्होंने कि बहुत अच्छे नाटक दिए, जिनके नाम जुलूस, औरत, मशीन, हत्यारे, इस तरह के बहुत से नाटक, फिर दहेज प्रथा के ऊपर, फिर इस तरह से हर समय हर जगह बहुत सारे नाटक आपको देखने को मिल सकते हैं। तो मैं अपनी बात इस सारांश के साथ समाप्त करता हूं कि मुझे ऐसा लगता है कि मैंने बहुत तेजी के साथ इस पूरी नाट्य परंपरा में आपको नचाया है और मैं खुद नाचा हूं। इस नाट्य परंपरा का निश्चित रूप से आपको आ, कुछ आभास, कुछ अंदाज हुआ होगा कि हमारे यहाँ की नाट्य परंपरा कितनी मजबूत है। और मुझे लगता है कि इस नाट्य पूरे के पूरे नाट्य इतिहास को जीते हुए पिछले एक डेढ़ घंटे से इस नाट्य इतिहास में गुजरते हुए मैं भी हल्का फुल्का नाटककार तो हो ही गया हूँ। मैंने, मुझे लगता है कि मैंने हल्का सा अच्छा नाटक किया है और मैंने प्रयास किया है कि बहुत शीघ्रता के साथ आपके पाठ्यक्रम को मैं कवर करूँ। तो नाटक के लिए सारांश रूप में हम कह सकते हैं कि नाटक साहित्य का आरंभ लगभग 19वीं शताब्दी के पहले पहले ही हो चुका था। संपूर्ण हिंदी नाटक को अगर हम देखेंगे तो हमने कई युगों में बांटा, पूर्व पीठिका में बांटा, भारतेंदु में बांटा, प्रसाद में, द्विवेदी में, फिर इनके बाद फिर आधुनिक, फिर जनवादी, फिर यथार्थवादी, फिर नुक्कड़ नाटक तक हम उसमें आए। आ, हर युग की अपनी एक नई शैली रही, एक विषय वस्तुओं में अलग रहा, आ, कुछ ना कुछ भाव अलग रहा, संवेदना के स्तर पर नाटककार हर युग के अलग अलग रहे, चित्रण और प्रदर्शन का भाव अलग रहा, बौद्धिकता का बहुत गहरा गैप है, बहुत अंतर है दोनों, एक युग से दूसरे युग में भी अंतर है और एक युग से चौथे युग में तो फिर जमीन आसमान का अंतर है, है ना, बहुत बड़ी दूरियां हैं, जिसके लिए कि ये भी कहा जा सकता है कि दूर होकर भी ना दूर हो पाई दूरियां अपनी, दूर होकर भी ना दूर हो पाई दूरियां अपनी, क्यों? तुम्हें मजबूरियां अपनी, हमें मजबूरियां अपनी। तो हर दौर के साहित्यकार के सामने उसके दौर की मजबूरी रही है, उसके दौर की समस्याएं रही हैं। हर युग की अपनी अलग समस्या होती है, हर युग का एक अलग चेतनता का अंतरिक्ष होता है, हर युग की अपनी गहराई होती है। और कोई भी साहित्यकार हो, वो किसी भी विधा में लिख रहा हो, वह अपने युग को चित्रित करता है, वह अपने युग का स्पोक्स पर्सन होता है, प्रवक्ता होता है। तो इस तरह से हर युग ने अपने युग के यथार्थ बोध को नाटकों में भी प्रस्तुत करने का, अभिव्यक्त करने का एक सफल प्रयास किया है, जिनमें कि विषय वस्तु के हिसाब से, शैली के हिसाब से, शिल्प के हिसाब से, भाषा के हिसाब से, प्रस्तुतिकरण के हिसाब से, साज सज्जा के हिसाब से, हर मानक के अलग-अलग विशेष प्रयोग हर साहित्यकार ने किए हैं और हर कोई उसमें सफल हुआ है।
मैं इन्हीं शब्दों के साथ प्रोफेसर अभिषेक सिंह जी और उड़ीसा मुक्त विश्वविद्यालय की पूरी टीम का हार्दिक आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि आपने यह सुअवसर मुझे उपलब्ध कराया। अपने सभी प्रिय विद्यार्थियों का मैं हार्दिक आभारी हूँ जिन्होंने मुझे समय दिया। बहुत बड़ा विषय था राष्ट्रीय रंगमंच और नाटक का, नाट्य इतिहास का। मैंने प्रयास किया कि मैं आ, कोई पक्ष अछूता न रहे और मैं आपको आ, बहुत अच्छा सा नाटक करके दिखाऊं। अब मैंने नाटक करने में सफल <laughs> रहा कि नहीं रहा, ये तो प्रोफेसर अभिषेक सिंह जी बताएंगे। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार पूरी टीम का, उड़ीसा विश्वविद्यालय का, मेरे गुरुदेव प्रोफेसर एम एल शर्मा जी का, राकेश शर्मा जी का, सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। और कक्षा निरंतर सही में सर बहुत बेहतरीन रही, विद्यार्थियों को खूब आनंद आया। इसलिए लगातार विद्यार्थी जब आपकी बात कर रहे थे तो वो चर्चा में सहभागिता कर रहे थे, निरंतर लिख भी रहे थे। और कुछ प्रश्न पहले से जल्दी से लेते हैं विद्यार्थियों को। जैसे आसिफ जी ने सर एक प्रश्न पूछा है कि हिंदी नाटक की विकास मतलब किस प्रकार से हुई, संक्षेप में, बहुत संक्षेप, क्योंकि विषय थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, संक्षेप में।
हिंदी नाटक का विकास आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि हिंदी नाटक का विकास कुछ अलग से नहीं हुआ। गद्य साहित्य में हिंदी नाटक भी एक अंश रहा है। जैसे जैसे कथा साहित्य बढ़ा, जैसे जैसे और विधाओं में साहित्य रचा गया, उसके समानांतर ही हिंदी नाटक का विकास हुआ है।
जी सर, निश्चित तौर पर। आ, आगे बढ़ते हैं सर। लक्ष्मी प्रिया जी ने एक प्रश्न लिखा है कि गद्यात्मक नाटक के प्रमुख तत्व कौन से हैं?
गद्यात्मक नाटक का जो प्रमुख तत्व है वह है उसकी गद्य की ग्राह्यता। गद्य इतना दुरूह न हो जाए कि वह फिर पाठक उससे दूर हो जाए, पाठक संदेश को न पकड़ पाए। अज्ञेय ने एक जगह लिखा है कि किसी भी रचना का मूल तत्व अभिव्यक्ति ही नहीं है। अभिव्यक्ति है, वो तो निश्चित ही है, लेकिन उससे ज्यादा महत्वपूर्ण है उसकी संप्रेषणीयता। वह संप्रेषित हुआ कि नहीं हुआ। तो गद्यात्मक नाटक का सबसे मूल तत्व है उसकी संप्रेषणीयता। यदि वह पाठक तक, वह दर्शक के पास तक नहीं पहुंचा तो फिर वो असफल है।
जी सर। आगे बढ़ते हुए सर, पूजा यादव ने एक प्रश्न लिखा है कि नुक्कड़ नाटक के बारे में हल्की फुल्की और एक बार बता दूं क्या होता है नुक्कड़ नाटक किसे कहते हैं।
नुक्कड़ नाटक जैसा कि उसके नाम से ही स्पष्ट है, नुक्कड़ यानी कि जहां दो अवंतिकाओं, दो गलियों, दो सड़कों का एक कोना जैसा बनता है। कि आपने आ, सुना होगा कि जाओ नुक्कड़ की दुकान से पान ले आओ। तो नुक्कड़ नाटक का अंग्रेजी अनुवाद है स्ट्रीट प्ले, यानी कि वह नाटक जो गली मोहल्लों में, जो सड़क पर कहीं भी खेला जा सकता। गली नाम स्ट्रीट प्ले, मुझे ऐसा लगा कि स्ट्रीट प्ले के साथ क्यों जुड़ा हुआ है कि अधिकांशतः आप अगर किसी मोहल्ले में रहते हैं तो आपकी गली में, जिस गली में भी आप रहते हैं, उस गली में कुछ समस्याएं तुरंत पैदा होती हैं, तुरंत उनके ऊपर बहुत एकदम विश्व युद्ध जैसा विचार विमर्श और झगड़ा होता है और 10-20 मिनट में, आधे घंटे में वो सब समस्याएं समाप्त हो जाती हैं और गली का माहौल फिर यथावत हो जाता है। जैसे गली में नगर पालिका की चुंगी का नल है, अब उस नल से पानी भरने वाली 10-15 महिलाएं हैं, किसी ने किसी का मटका हटा के थोड़ा पीछे कर दिया या किसी के मटके से किसी की चोट लग गई या किसी के मटके को किसी के मटके ने फोड़ दिया, एक झगड़ा खड़ा हुआ, बहुत कलह पैदा हुई, विवाद खड़ा हुआ, गाली गलौज होने लगी, बच्चे निकल आए, पुरुष निकल आए, थोड़ी बहुत हल्की फुल्की मारा पीटा भी हो गई, गर्मा गर्म बहस भी हो गई। और ये सब होने के साथ ही जैसे ही नल का पानी गया, धीरे धीरे करके उस पूरे नाटक के पात्र भी और दर्शक भी अपने अपने घर को विसर्जित हो गए। नुक्कड़ नाटक की भी लगभग लगभग यही विशेषताएं हैं कि वह किसी समस्या को लेकर बिना किसी बड़े रंगमंच के किसी भी कोने में, किसी भी सड़क पर, किसी भी गली में, किसी भी खाली मैदान में, किसी भी बस स्टैंड पर, रेलवे स्टेशन पर, किसी भी खाली चौपाल पर, चबूतरे पर, लॉबी में, लॉन में 10-20 लोग इकट्ठे हुए, कोई एक समस्या पकड़ी, जैसा कि मैंने आपको भुवनेश्वर के स्टेशन के सामने की गंदगी का उदाहरण दिया, कोई समस्या आपने उठाई, हो सकता है उसके लिखित संवाद भी नहीं थे आपके पास, चार पांच लोगों ने बस ऐसे ही बात की और आपने एक समस्या का प्रकटीकरण किया, मंचन किया और समस्या खत्म हो गई। यही नुक्कड़ नाटक है।
जी सर, आ, आगे बढ़ते हैं सर। प्रीति जी प्रश्न पूछते हैं कि नाट्य शिल्प की विशेषताएं क्या होती है, कौन ऐसी कौन कौन सी विशेषताएं जो नाट्य शिल्प में होती है या होनी चाहिए?
हाँ देखिए, नाट्य शिल्प अपने आप में, मैंने जैसा कि हर, न कि सिर्फ नाट्य, हमारे साहित्य का कोई भी कोई भी विधा आप ले लीजिए, उसमें शिल्प उतना ही मायने रखता है कि वह जिस वर्ग के लिए लिखा गया है वहां तक पहुंचता है कि नहीं। तो शिल्प के विवाद में बिना ज्यादा उलझे हुए किसी भी कथाकार को, साहित्यकार को, नाटककार को, गद्यकार को, लेखक को, कवि को शिल्प विधान का यही ध्यान रखना है कि उसकी भाषा शैली, उसका संवाद, उसका परिवेश सृजन, उसका पात्र सृजन, उसका कथानक, विषय वस्तु, उसका संदेश, उसकी प्रस्तुति उतनी सजग हो कि वह यथार्थ तक पहुंचे। जो वह कहना चाह रहा है वह उससे मुखरित हो, वह संदेश निकल आए। ऐसा ना हो कि नाटक दो घंटे का हो जाए और संदेश न मिले। तो शिल्प विधान में सबसे महत्वपूर्ण यह है कि वह संप्रेषण और संदेश पूरक होना चाहिए। जी।
जी सर, आ, आगे बढ़ते हैं सर। एक बहुत अच्छा प्रश्न एक विद्यार्थी ने लिखा, मैं पहले उन्हें धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने प्रश्न बहुत अच्छा है। आ, वो लिखती है कि नाट्य साहित्य रचना के पीछे क्या उद्देश्य था? कुछ उद्देश्य तो रहा, नाट्य साहित्य रचना के पीछे क्या उद्देश्य थे?
हैं? अच्छा, नाट्य साहित्य रचना के पीछे क्या उद्देश्य था? अच्छा अच्छा।
जी जी।
आ, आप इसको बिल्कुल व्यवहारिक तौर पर ऐसे समझिए कि नाट्य साहित्य क्यों रचा गया। आ, एक बार नरेंद्र कोहली जी से हमारी बात हो रही थी, तो टाटा नगर में हम लोग एक प्रोग्राम में थे, उसमें आपके वो भी थे अशोक शास्त्री जी, जानकी वल्लभ शास्त्री जी के पुत्र, और भी बहुत सारे लोग थे। तो ऐसे ही हम लोग बैठे हुए थे तो बात होने लगी कि कहाँ से लिखना शुरू होता है। तो कोहली जी कहने लगे कि देखो भाई, कोहली जी टाटा नगर के ही हैं, तो कहने लगे कि देखो मैं अपने भाइयों में सबसे छोटा था और मेरे छोटे होने के नाते मेरे बड़े भाइयों का सारा अत्याचार मेरे ऊपर होता था और मैं कुछ कह नहीं पाता था, मैं कुछ कह नहीं पाता था। तो मैंने एक कहानी लिखी और वो कहानी एक पत्रिका में छप गई, मेरे स्कूल की पत्रिका में। तो मेरे स्कूल की पत्रिका में छप जाने के बाद वो मेरी भाभी ने कहानी पढ़ी और मेरी भाभी ने जब वो कहानी पत्रिका में पढ़ी तो उन्होंने फिर वो बात भैया को कही और उसके बाद मेरे भैया के स्वभाव में परिवर्तन आया मेरे प्रति। तो आपके प्रश्न का उत्तर यह है कि नाट्य साहित्य का उद्देश्य क्या रहा कि विशुद्ध भाषा में लिखते हुए जब हम या साहित्यकार, कथाकार उस बात को समझा नहीं पाया और उसे लगा कि अगर इस संदेश में जो मैं कहना चाहता हूं अगर कुछ गति आ जाए, कुछ एक्शन आ जाए, कुछ क्रिया आ जाए, तब मैं अपनी बात ज्यादा अच्छी तरह कह पाऊंगा या मेरा उद्देश्य सफल हो पाएगा। तो उसने अपनी कथा लिखने की प्रवृत्ति को या गद्य लिखने की प्रवृत्ति को या पद्य लिखने की प्रवृत्ति को उसने पात्रों में ढालते हुए थोड़ा सा बदला कि जो वह पाना चाहता है वह किस पात्र के माध्यम से पाना चाहता है। अगर मैं उस पात्र के, जैसे कि अगर वह क्रोध दिखाना चाहता है तो अगर एक क्रोधित होता हुआ पात्र अगर थोड़ा सा अपने शब्दों में तेज़ी लाता हुआ कहे तो हो सकता है कि इस बात का सार्थक प्रभाव पड़ेगा। जैसे विनय न मानद जलद जड़ गए तीन दिन बीत, और बोले राम सकोप तब भयविन होइन प्रीत। भाई भगवान राम को, लक्ष्मण जी को, सारी वानर सेना को समुद्र के किनारे बैठे हुए जब भगवान ने प्रार्थना की, हे समुद्र देवता, हमको लंका तक पहुँचने का मार्ग दीजिए, और विनय करते हुए जब तीन दिन बीत गए और जब राम को उन्होंने रास्ता समुद्र ने नहीं दिया, गए तीन दिन बीत, विनय न मानन जलद जड़ जड़ यानी मूर्ख, जलद यानी समुद्र, विनय न माने, उसने विनय नहीं मानी, तीन दिन बीत गए, तब क्या हुआ? अब बोले राम सकोप तब, भय विन होई न प्रीत। अब इस एक दोहे की आधी अर्धाली को आप देखिए। अगर मुझे आप एक बार को ये मानिए कि मैं इस पात्र में हूँ, ये मैंने आपको रचना सुनाई, आपने सुन ली, कोई बात नहीं, आपने सुन ली। बोले राम सकोप तब भय बिन होए न प्रीत। भगवान राम ने तब क्रोधित होकर कहा कि बिना भय के प्रीति नहीं होती। ये आपने पढ़ लिया, आपने किताब बंद कर दी। अब इसका नाट्य रूपांतरण, उदाहरण के लिए आप मुझे राम मान लीजिए, और उस दृश्य में अगर मैं ये कहूँ, लक्ष्मण मेरा धनुष बाण लाओ, तीन दिन हो गए हैं इस समुद्र के सामने विनती करते करते, कहाँ है मेरा धनुष, आज इसको सुखा दूँगा। इस डायलॉग डिलीवरी के साथ आपको तुरंत समझ में आ गया कि अब क्या होने जा रहा है। तो नाट्य साहित्य की आवश्यकता साहित्यकार को समाज की उन विसंगतियों को या उन समस्याओं के समाधान के लिए आवश्यक लगी जहाँ क्रिया आवश्यक लग रही थी, मात्र भाषा से काम नहीं चल रहा था, मात्र लेखन से जहाँ काम नहीं चल रहा था वहाँ नाट्य साहित्य की आवश्यकता प्रारंभ हुई और वहीं से नाट्य साहित्य लिखा जाने लगा।
जी सर सर एक अंतिम प्रश्न है उसे मैं रखता हूँ। श्वेता जी पूछती है प्रसाद युगीन नाटक की विशेषताएं बताइए। सर ये प्रश्न आप उत्तर दो उससे पहले मैं एक बात इसी में जोड़ना चाहूंगा। जब वो प्रश्न लिखते हैं कि प्रसाद युगीन नाटक की विशेषताएं के बारे में बताइए, जब हम नाटक के बारे में देखते हैं, पढ़ते हैं, तो एक चीज हमें देखने को यह निकलती है कि जब हम भारतेंदु युग के नाटक को देखते हैं, मूलतः जिसका मूल केंद्र बिंदु माने तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी, वो क्रांति किसी न किसी कारणवश वो एक तरह से सक्सेस नहीं हो पाती है, थोड़ी फेल हो जाती है वो क्रांति। तो उसके बाद उस युग के जब नाटक को हम देखते हैं तो उसमें हमारे जो पुराने जो पुराने समय में चाहे आदिकाल या भक्ति काल में जो हमारा यश था उसे ज्यादातर डाला गया नाटकों में, ताकि लोग थोड़ा सा उससे दूर हटके, क्योंकि लोग एक तरह से निराश हो गए थे जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जब फेल हुई। लेकिन जब हम आगे उससे आगे जब हम बढ़ते हैं, भारतेंदु से आगे द्विवेदी में जब हम जाते हैं, तो द्विवेदी में उतना ज्यादा परिवर्तन नहीं देखने को मिलता है, वही चीज जो भारतेंदु है द्विवेदी उसे आगे बढ़ा के लेके आते हैं। लेकिन जब हम आते हैं प्रसाद युगीन नाटक में, हम जब चर्चा करते हैं चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त की, ध्रुव स्वामी की, तो एक अलग तरह का उस युग से हट करके इतिहास को उठा करके उसके बाद उसे आधुनिकता में लाने का प्रयास किया गया, तो उसे कैसे देखते हैं, वही मैं इसमें जस्ट जोड़ता हूँ इस चीज में।
हाँ बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही इसकी समेकित समीक्षा की है। और आपके बाद में सिर्फ जो प्रश्न करता है, बड़ा अच्छा सवाल है उनका, बौद्धिक सवाल है, शैक्षणिक सवाल है। ए, प्रसाद युग की विशेषता में, नाटक की विशेषता में आप एक चीज सबसे महत्वपूर्ण मान सकते हैं। ये तो है ही कि भारतेंदु युग के बाद द्विवेदी युग में ज्यादा परिवर्तन नहीं था। भारतेंदु युग में एक अलग तरह की नाटक मंडली थी, बहुत सारे नाटककार थे। द्विवेदी युग में ज्यादा मौलिक परिवर्तन नहीं था। तो प्रसाद युग में जो आ, सबसे महत्वपूर्ण चीज थी वो थी आ, भारतेंदु और द्विवेदी के बाद के युग में एक नूतन प्राण प्रतिष्ठा, जो नाट्य विधान था, एक शैली का नया विकास हुआ, एक नई प्राण प्रतिष्ठा की गई जिसमें तीनों चीजें आ गई थी, जिसमें सांस्कृतिक चेतना भी आ गई थी, राष्ट्रीय संचेतना भी आ गई थी और भावोच्छ्वास पूर्णता भी आ गई थी। इन तीनों चीजों का सम्मेलन जो हुआ वो प्रसाद युग के नाटकों में था। जी।
जी सर, यही चीज सर।
और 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 एक चीज और एक चीज और, प्रसाद युग के नाटक में ही वह प्रयोग शुरू हुआ था जब पाश्चात्य युग के नाटककारों का और हमारे यहाँ के पारंपरिक नाटककारों के दोनों की बौद्धिकताओं, दोनों की संवेदनाओं, दोनों के पात्रों का कुछ ना कुछ मिश्रण, कुछ ना कुछ संयोजन होने लगा था नाटकों में।
जी।
जी सर, इस कारण हम लोग देखते भी हैं कि हमारे पाठक वर्ग बहुत तेजी से बढ़ते हैं।
बिल्कुल, पाठक, नाटक का पाठक प्रसाद युग में बहुत है, नाटककार भी बहुत है प्रसाद युग में।
जी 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 सर। जी सर, तो इसके इतर सर और कोई प्रश्न तो नहीं है। अगर आपकी सर आज्ञा हो तो क्लास को यहीं पे हम लोग समाप्त करें।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छे।
जी जी जी।
आप आप मैं नहीं जानता कि मैं विषय के साथ कितना न्याय कर पाया।
नहीं नहीं सर, विद्यार्थी देखिए लिखे हुए, धन्यवाद सर, आपको सुनने में बहुत आनंद मिलता है।
आ, आ, चलिए, मुझे भी आप लोगों से बात करने में, आपके साथ रहने में बहुत आनंद मिलता है और अच्छा है आप लोग हिंदी साहित्य से जुड़े रहें। हिंदी साहित्य सिर्फ पढ़ने की ही नहीं, हिंदी साहित्य जीने की भी चीज़ है और जीने का एक अलग आनंद है।
जी जी।
तो मैं आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। आप सबका बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद, आपने मुझे सुना, अवसर दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी सर, तो आपसे सर मैं यहीं पे एक औपचारिक रूप से समय ले लेता हूँ। अगले सप्ताह में जो हिंदी आलोचना पे हम लोग चर्चा करेंगे, जो इसी पाठ्यक्रम का ही आने वाला हिस्सा है, इसके आगे जी जी सर, अगला भाग है, तो हिंदी आलोचना पर हम लोग वार्ता करेंगे, एक वार्ता रखी जाएगी।
अगला भाग जो है।
तो विद्यार्थियों को मैं बता देता हूँ, आगामी सप्ताह में डॉक्टर राजीव कुमार रावत सर हम लोगों के साथ फिर से जुड़ेंगे हिंदी आलोचना पर चर्चा करने के लिए। तो आप लोगों से भी निवेदन है कि उस कक्षा को अटेंड करें, कक्षा में आए, पढ़ करके आए भी कुछ अपने प्रश्न रखे, ताकि उस पर चर्चा करने परिचर्चा में एक ज्यादा सीखने को मिलता है, क्योंकि जब टू वे लर्निंग होती है तो ज्यादा सीखने को मिलता है कि आपके जो द्वंद्व है वो सीधे सीधे तौर पर सामने आए तो विषय विशेषज्ञ को भी मौका मिलता है या सही रहता है अपने न्याय करने में कि वो उसी चीज को केंद्रित करके आपको आ, कहें, ताकि आपकी जो जो कुछ भी द्वंद्व वो दूर हो। तो मैं एक बार पुनः राजीव रावत सर का धन्यवाद अर्पित करता हूँ अपने विश्वविद्यालय, अपने हिंदी विभाग की ओर से। सर को बहुत बहुत धन्यवाद कि सर ने अपना समय दिया। आपको सर हमेशा सुनना ही अपने आप में एक बहुत आनंद मिलता है। बहुत बहुत धन्यवाद विद्यार्थियों को, बहुत बहुत धन्यवाद कि जी सर, समय आधा घंटा से ज्यादा हो चुका है पर निरंतर विद्यार्थी बने हुए हैं।
बहुत बहुत
सर के कहूँ तो सर की ही एक संप्रेषण कौशल का नतीजा है कि विद्यार्थी अब तक बने हुए हैं।
चल
तो धन्यवाद विद्यार्थियों को, हमारे टेक्निकल सहयोगी देवाशीष सर को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार सर। सर आप अपने ओर से सर एंड कर सकते हैं कॉल को।
चल
बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा, नमस्कार, नमस्कार, नमस्कार।
जी सर, नमस्कार सर। विद्यार्थियों आप सबों का धन्यवाद। आ, कल हम लोगों की पुनः एक बार कल सुबह साढ़े ग्यारह से कक्षा है।